फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए आज की वीडियो में क्या लेके आई हूँ मैं आप लोगों के लिए। ये हमने देखिए मैराथन की सीरीज स्टार्ट करी है हमारे रेलवे के फार्मासिस्ट एग्जाम के लिए, है ना। तो देखिए फर्स्ट पार्ट में हमने आ, जो है pharmacology में drug acting on autonomic nervous system के एमसीक्यू डिस्कस करे, पूरा का पूरा बहुत ही बड़े तरीके से टॉपिक पढ़ा हमने। आज जो है हम क्या करेंगे, जो टैबलेट्स और उन एक कैप्सूल्स है ना, दोनों के एमसीक्यूज एक ही वीडियो में लेके आई हूँ, है ना। तो इससे हम आ, साथ साथ में थ्योरी भी पढ़ेंगे और जो प्रीवियस ईयर्स में बहुत सारे क्वेश्चंस जो भी आए हुए हैं, मोस्टली क्वेश्चंस मैंने इसमें इंक्लूड करने की कोशिश करी है ना। तो बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ हम प्रैक्टिस भी करेंगे, है ना। तो बहुत ही बढ़िया जो है हमारा वीडियो रहने वाला है। तो रेलवे के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी और जितने भी आपके गवर्नमेंट फार्मासिस्ट एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो स्टेट का है चाहे सेंट्रल लेवल का है, तो अभी आपको बम्पर वैकेंसीज देखने को मिल रही है और आपके जो है एग्जामिनेशन भी हो रहे हैं ना। तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, तो मौके को हाथ से जाने नहीं देना है और अपनी एक जो सीट है वो सिक्योर करनी है हमें, है ना। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम लेके आए हैं फार्मास्यूटिक्स से टेबलेट्स एंड कैप्सूल्स के एमसीक्यूज। ओके, तो देखते हैं कैसे क्या क्वेश्चन इसमें डिस्कस किए गए हैं। तो बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और स्टार्ट करने से पहले देखो भैया, मेरी वेबसाइट PHARMA MCQ dot in पर मैंने क्रैश कोर्स चला के रखे हैं, आप वहां पर जाके उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें आपको रिकॉर्डेड वीडियोज़ के साथ साथ वीडियोज़ की पीडीएफ भी अवेलेबल हो जाती है। ओके, चल, और जो, जो है अगर आप लोग चैनल पे नए हो, है ना, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। ओके, तो देखिए स्टार्ट करते हैं।
आ, क्या होती है टैबलेट? टैबलेट हमने कहाँ पढ़ा था? सॉलिड डोजेस फॉर्म जो हमारी होती हैं, है ना, सॉलिड डोजेस फॉर्म होती है, उनमें हमारे टैबलेट कैप्सूल्स आते हैं और ये यूनिट डोजेस फॉर्म होती है हमारी टैबलेट, है ना, यूनिट डोजेस फॉर्म में आते हैं। सॉलिड डोजेस फॉर्म होती है और यूनिट डोजेस फॉर्म में हमारी टैबलेट्स आती है। इनमें मेडिकामेंट होते हैं टैबलेट्स में, है ना। तो ये बेसिकली जो होती है टैबलेट्स आपकी जो है सर, इनकी अगर शेप की बात करें तो सर्कुलर होती है, है ना, फ्लैट शेप की होती है, है ना, सर्कुलर होती है, फ्लैट होती है, बाई कॉन्वेक्स होती है, है ना। अगर शेप आपसे पूछे तो टैबलेट्स की, ओके, तो इनको कंप्रेशन के थ्रू बनाया जाता है, तो इनको कंप्रेस्ड टैबलेट्स भी कहा जाता है। तो कौन कौन से टाइप हैं टैबलेट्स के, टैबलेट्स कौन कौन से टाइप की होती हैं? देखिए टैबलेट कौन कौन से टाइप है ये, इसके लिए मैंने एक टेबल बनाया है। देखिए इसमें एक तो होता है टैबलेट इंजेस्टेड ओरली, जिनको ओरली इंजेस्ट किया जाता है, है ना, तो उसमें हमारी कंप्रेस्ड टैबलेट्स आती हैं, मल्टीपल कंप्रेस्ड टैबलेट्स आती हैं, मल्टी लेयर्ड आती हैं टैबलेट्स, सस्टेन्ड एक्शन टैबलेट्स आती हैं जिनका इफेक्ट लॉन्ग टाइम तक रहेगा, एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स आती हैं जो अपना मेडिकामेंट इंटेस्टाइन में जाके रिलीज़ करती हैं, स्टमक की बजाय इंटेस्टाइन में जाके जो है अपना मेडिकामेंट रिलीज़ करती है। Enteric coated tablet, sugar coated tablets, chewable tablets होती हैं, जैसे कि कुछ टैबलेट्स होती हैं उनको च्यू करना होता है, ऐसे कहते हैं ना मुंह में चबा चबा के स्वेलो करना होता है, है ना, जैसे कि आपकी एंटासिड की टैबलेट होती है, च्यूएबल टैबलेट आती है, है ना, फिल्म कोटेड टैबलेट्स होती है। ये तो वो टैबलेट्स है जिनको ओरली इंजेस्ट किया जाता है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है इनमें से कौन सी है ओरली इंजेस्ट करने वाली टैबलेट है। तीन तो ये दे देंगे, मतलब कि इनमें से एक होगा और तीन अलग होंगे इस टाइप से, या फिर नौ में आ सकता है तो तीन ये दे दे, एक अलग दे दे इस टाइप से, है ना। तो इंजेशन के थ्रू मतलब कि टैबलेट इंजेस्टेड ओरली, जिनको ओरली लिया जाता है, तो ये हो गई। ओके, फिर आपकी होती है tablet used in oral cavity. Oral cavity में ही देखिए, एक तो ओरली इंजेस्ट करो कि भाई पानी के साथ स्वेलो कर गया आप लोग, है ना, या फिर आपने जैसे उसमें हमारा आ, ये च्यूएबल टैबलेट्स वगैरह आया, एक आपके ओरल कैविटी में ही यूज़ करी जाती है। जैसे कि अब आपकी सबलिंगुअल टैबलेट है, है ना, वो टंग के नीचे रखी, जैसे कि आपका आ, जो एंजिना में ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट दिया जाता है, सबलिंगुअली टंग के नीचे रखना होता है वो, है ना, तो ब्लड सप्लाई हाई होती है, वहीं के वहीं अब्जॉर्ब हो जाती है वो टैबलेट। तो ये आपकी ओरल कैविटी में ही यूज़ होती हैं। ओके, जैसे कि कभी दांत निकलवाते हैं तो दांत में जो कैविटी बन जाती है वो जो टूथ एक्सट्रैक्शन के बाद में, तो वहाँ पर भी एक टैबलेट रखी जाती है, डेंटल कोन उसे कहा जाता है, कि वो जो वहाँ पर ताकि बैक्टीरिया की ग्रोथ ना हो, कोई इन्फेक्शन ना हो, है ना। तो इस टाइप से ये ओरल कैविटी में ही यूज़ करी जाती है, वहीं की वहीं पे जो है ये अब्जॉर्ब हो जाती है, मतलब कि, है ना। आ, तो इसमें बक्कल टैबलेट होता है, जो बक्कल होती है, जो ये चीक्स होती है ना, चीक्स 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 में रखी जाती हैं। और सबलिंगुअल जो आपकी टंग के नीचे, जैसे कि आपका ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट होता है, एंजिना में देते हैं, नाइट्रोग्लिसरीन जिसे कहा जाता है। लोजेंजिस होते हैं, लोजेंजिस भी एक टाइप के आपके टैबलेट में आते हैं, ट्रॉचेस होते हैं, है ना, और डेंटल कोन्स होते हैं। ये कौन सी टैबलेट है जिनको ओरल कैविटी में ही यूज़ किया जाता है, ध्यान रखना है। Okay, buccal, sublingual, lozenges and troches and dental cones, है ना। तो बन सकता है क्वेश्चन और बनता भी है कि इनमें से कौन सी टैबलेट है जो ओरल कैविटी में यूज़ करी जाएगी। जब मैं आपको क्वेश्चंस दिखाऊंगी कि एग्जाम में कौन कौन से आए हुए हैं, तो आप देखना इस टाइप से बने हुए हैं क्वेश्चन। ओके, फिर आपके होते हैं tablet administer by other route, दूसरे रूट से दी जाती हैं, जैसे आपकी इम्प्लांटेबल टैबलेट जो इम्प्लांट की जाएंगी बॉडी में, है ना, और आपकी वजाइनल टैबलेट्स होती हैं। ओके, फिर आपके tablet use to prepare solutions, ऐसी टैबलेट्स जिनका सोल्यूशन प्रिपेयर किया जाता है, मतलब उनको एज इट इज़ नहीं लिया जाता, उनको सोल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट करके लिया जाता है सोल्यूशन बना के। तो जैसे आपकी हाइपोडर्मिक टैबलेट्स होती है, एफरवेसेंट टैबलेट्स होती है, टैबलेट ट्राइचुरेट्स होती है और डिस्पेंसिंग टैबलेट्स होती है। ये आपकी क्या है जिनका सोल्यूशन प्रिपेयर किया जाएगा पहले, tablet use to prepare solution. Okay, solution prepare किया जाता है जिनका हाइपोडर्मिक, एफरवेसेंट, टैबलेट ट्राइचुरेट और डिस्पेंसिंग टैबलेट्स। तो ये हमारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की टैबलेट्स हैं। ओके, तो अभी कुछ इंपॉर्टेंट टैबलेट्स हैं उनका पढ़ लेते हैं। देखिए एफरवेसेंट टैबलेट्स जैसे हैं तो इनमें कौन कौन से मेडिकामेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन बना हुआ है। तो एफरवेसेंट टैबलेट्स में सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, सिट्रिक एसिड होता है, टार्टरिक एसिड होता है, ध्यान रखना है। एफरवेसेंट टैबलेट्स में क्या क्या है, सोडियम बाइकार्बोनेट है, सिट्रिक एसिड है एंड टार्टरिक एसिड है। फिर हमारी एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स होती है। तो एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स के बारे में मैंने आपको क्या बताया कि भाई ये टैबलेट्स जो होती है अपना मेडिकामेंट जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में जाके रिलीज़ करती है, स्टमक में रिलीज़ नहीं करती, है ना। इसमें ऐसी कोटिंग प्रोवाइड करते हैं कि भाई स्टमक में जो है ये डिसइंटीग्रेट नहीं होती, ये अपना मेडिकामेंट जो है इंटेस्टाइन में ही जाके रिलीज़ करेंगे। इस टाइप की इन्हें कोटिंग प्रोवाइड करी जाती है, है ना, जिसके लिए आपके एंटेरिक पॉलीमर यूज़ होते हैं, जैसे कि आपके थैलेट वाले सेलुलोज एस्टेट थैलेट, थैलेट जहाँ भी दिख जाए समझ जाना एंटेरिक पॉलीमर की बात हो रही है, ध्यान रखना है, है ना। तो इसमें मेडिकामेंट इंटेस्टाइन में जाके रिलीज होगा। ये सूटेबल होती है एसिड लेबाइल ड्रग्स जो होती है ना, जो एसिड से डिग्रेड हो जाएंगी, एसिड लेबाइल होती है, है ना, तो उनके लिए ये कोटिंग सूटेबल होती है। इनमें एंटेरिक पॉलीमर यूज़ होती है, जैसे कि थैलेट वाले सेलुलोज एस्टेट थैलेट, है ना, तो याद रखना है। फिर हमारी बक्कल टैबलेट्स मैंने आपको बताया था, जो टैबलेट ओरल कैविटी में ही यूज़ करी जाती है, बक्कल, सबलिंगुअल, ट्रोचिस, लोजेंजिस और डेंटल कोन्स देखे थे। तो बक्कल जो है placed in between gums and cheek area, है ना, तो गम्स और चीक के एरिया के बीच में रखी जाती है बक्कल। सबलिंगुअल कहाँ रखेंगे, टंग के नीचे, जैसे कि मैंने आपको बताया ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट। फिर आपके लोजेंजिस होते हैं, लोजेंजिस होते हैं ये लोकल एक्शन प्रोड्यूस कराते हैं माउथ में या थ्रोट में। तो थ्रोट इरिटेशन हो, मतलब कि सोर थ्रोट हो, तो उसके लिए जो है आ, ये आपके लोजेंजिस को यूज़ किए जाते हैं। इनको कफ ड्रॉप्स भी कहा जाता है, लोजेंजिस कफ ड्रॉप्स, है ना। आ, तो आपके ये जो है आपके थ्रोट के लिए यूज़ किए जाते हैं। और कह रहे कि not to disintegrate, ये माउथ में डिसइंटीग्रेट नहीं होते, वहाँ पर स्लोली डिजोल्व होते हैं, ओके। और इसके एग्जांपल्स में आपके लोकल एनेस्थेटिक आते हैं, एंटीसेप्टिक्स आते हैं, एंटीबैक्टीरियल एजेंट्स आते हैं, ओके। फिर हमारे डेंटल कोन्स के बारे में मैंने आपको बताया, जो आ, जो आपके दांत में आ, जब टूथ एक्सट्रैक्शन होता है तो वो कैविटी बनती है, उसमें टैबलेट रखी जाती है। Compress tablet placement in cavity of empty socket after tooth extraction, ताकि वहाँ पर जो आपका दांत जो एक्सट्रैक्ट किया गया है, निकाला गया है, तो वहाँ पर जो है कोई इन्फेक्शन ना हो, कोई बैक्टीरियल ग्रोथ ना हो, है ना, तो उसके लिए आपकी जो है डेंटल कोन्स यूज़ की जाती हैं, ओके। च्यूएबल टैबलेट्स जो है, जो मैंने आपको टैबलेट जो ओरली लेते हैं उसमें बताई थी च्यूएबल टैबलेट्स, इनको च्यूई करके फिर स्वेलो करना होता है, ओके। तो इसमें देखिए कोई भी डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट प्रेजेंट नहीं होते। कह रहे हैं कि च्यूएबल टैबलेट जो है इसमें कोई भी डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट प्रेजेंट नहीं है। ये जो इनके एग्जाम्पल्स में हमारे एंटासिड की टैबलेट आती है और च्यूएबल टैबलेट्स में हमारा मैनिटोल यूज़ किया जाता है, ओके। फिर हमारी हाइपोडर्मिक टैबलेट होती है, है ना, जो हमने बताया था कि भाई सोल्यूशन की फॉर्म में कन्वर्ट करनी होती है, उसमें हाइपोडर्मिक आया था, तो ये कह रहे हैं डिजोल्व करेंगे स्टीराइल वाटर फॉर इंजेक्शन के साथ में डिजोल्व करेंगे और इसको एडमिनिस्टर किया जाता है बाय इंजेक्शन। फिर इसको इंजेक्शन के थ्रू जो है पेरेंटरली एडमिनिस्टर किया जाता है हमारी हाइपोडर्मिक टैबलेट को। तो ये हमारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की टैबलेट हो गई, है ना। अभी देखिए मैन्युफैक्चर ऑफ कंप्रेस्ड टैबलेट, तो मैन्युफैक्चरिंग जो टैबलेट की मैन्युफैक्चरिंग करनी है आपने, बनानी है ना टैबलेट, तो आपने आ, तो आपने प्रैक्टिकल्स में देखा भी होगा, बनाई भी होगी टैबलेट्स, है ना। तो टैबलेट को कैसे बनाएंगे, देखिए preparation of granules for compression. पहले तो क्या करते हैं, ग्रैनुल्स की प्रेपरेशंस करेंगे। क्या पहले क्या करेंगे, ग्रैनुल्स प्रिपेयर करेंगे टैबलेट के कंप्रेस, क्योंकि ग्रैनुल्स को ही तो कंप्रेस करेंगे हम लोग, तो सबसे पहले ग्रैनुल्स प्रिपेयर करते हैं, ओके। फिर हमारा कंप्रेशन ऑफ ग्रैनुल्स, फिर क्या करेंगे, ग्रैनुल्स को कंप्रेस करेंगे इनटू टैबलेट, ग्रैनुल्स बनाएंगे फिर ग्रैनुल्स को कंप्रेस करेंगे, है ना। फिर कोटिंग, टैबलेट की कोटिंग की जाएगी, है ना। और फिर क्वालिटी कंट्रोल, मतलब कि टैबलेट की इवैल्यूएशन के डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट होते हैं, ओके। तो ग्रैनुल्स जो है कैसे प्रिपेयर करते हैं, preparation of granules for compression. तो इसमें देखिए हमारा जो है मॉइस्ट ग्रैनुलेशन मेथड होता है, ड्राई ग्रैनुलेशन होता है, और एक होता है ग्रैनुल बाय प्रिलिमिनरी कंप्रेशन, ठीक है। तो ग्रैनुल्स को प्रिपेयर करने के लिए हमारा मोस्ट ग्रैनुलेशन मेथड होता है, ड्राई ग्रैनुलेशन और ग्रैनुल्स बाय प्रिलिमिनरी कंप्रेशन, है ना। तो टैबलेट के लिए टैबलेट की मशीन होती है, तो उसके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट होते हैं। जैसे एक तो क्या होता है, होपर होता है, जिसमें भी आपको जो भी ग्रैनुल्स होते हैं उनको कंप्रेस करना होता है ना, तो वो होपर में डाले जाते हैं। तो होपर होता है, होपर क्या करता है, होल्ड करता है जो आपके ग्रैनुल्स आपने कंप्रेस करने हैं ना, वो उसमें डालते हो आप लोग। फिर डाई होती है, है ना। तो डाई क्या करती है कि भाई टैबलेट का शेप और साइज है ना, वो डाई डिसाइड करेगी, है ना। डाई क्या करेगी, ये शेप और साइज टैबलेट का डिसाइड करती है डाई, है ना। पंच होते हैं, पंच क्या करते हैं, पंच क्या करेंगे, ये जो ग्रैनुल्स होते हैं ना उनको कंप्रेस करते हैं ना। पंच, पंच क्या करेंगे, ग्रैनुल्स को कंप्रेस करेंगे। डाई के अंदर जो ग्रैनुल्स हैं उनको कंप्रेस कौन करेगा, पंच करेंगे, है ना। आ, तो ये डिफरेंट डिफरेंट जो पार्ट्स हैं, बेसिक कंपोनेंट्स, तो ये भी मैंने वैसे आ, जो क्वेश्चन जो इसमें पॉइंट्स हमारे बच जाते हैं वो मैंने क्वेश्चन जो इसके डिस्कस करेंगे उसमें सारे पॉइंट्स कवर कर लेंगे, ओके। तो इसमें एक कैम ट्रैक्स होते हैं, कैम ट्रैक्स होते हैं इसमें एक, ठीक है, जो क्या करते हैं, पंच जो होते हैं ना, पंच उसकी मूवमेंट को गाइड करते हैं, ओके। आ, फिर अभी आ, हमारा जो है एक्सीपिएंट्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। भाई एक्सीपिएंट्स देखिए, टैबलेट जो हमारी होती है, जो मेडिकामेंट होता है वो तो बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में होता है, है ना। तो उसको मतलब कि टैबलेट बनाना बहुत ही इम्पॉसिबल सा होता है, क्योंकि इतनी कम क्वांटिटी होती है मेडिकामेंट की। तो क्या करते हैं, कुछ ऐसे इनर्ट सब्सटेंस ऐड किए जाते हैं, ओके, ताकि जो है उसका बल्क जो है वो हो जाए, टैबलेट का थोड़ा सा बल्क हो जाए और उसको अपन बना सके, मतलब उसको कंप्रेस कर सके, है ना। तो इसलिए जो है excipients, different different excipients add किए जाते हैं। तो एक्सीपिएंट्स हमारे क्या होते हैं, बेसिकली इनर्ट सब्सटेंस होते हैं, है ना। आ, तो इसमें सबसे पहले हमारा डाइलुएंट आता है। Diluent are also known as fillers. Diluent को फिलर्स भी कहा जाता है। ये आपका आई थिंक रेलवे में पूछा हुआ क्वेश्चन है मेरे हिसाब से कि भाई फिलर्स किसे कहते हैं, तो डाइलुएंट को ही फिलर्स कहते हैं। तो डाइलुएंट्स क्या करते हैं, टेबलेट का बल्क बढ़ाते हैं, make up bulk bulk of the tablet, tablet का बल्क बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं डाइलुएंट। ओके, तो मोस्ट कॉमनली यूज डाइलुएंट हमारा लैक्टोज है। ये भी क्वेश्चन बन गया, मोस्ट कॉमनली यूज डाइलुएंट कौन सा है, लैक्टोज, है ना। फिर लैक्टोज के साथ में एक समस्या क्या आती है भाई, जो अमीन कंटेनिंग ड्रग्स होती है तो उनके साथ में ये मिलियार्ड रिएक्शन शो करता है। ओके, तो मतलब कि जिसमें टैबलेट का डिस्कलरेशन हो जाता है, अमीन कंटेनिंग ड्रग्स होती है उनके साथ में अगर आपने लैक्टोज यूज़ करा तो डिस्कलरेशन हो जाता है, है ना। आ, तो ये मैंने आगे इंक्लूड करा, वो उसमें पढ़ेंगे। ओके, फिर हमारा लैक्टोज हो गया, मोस्ट कॉमनली यूज डाइलुएंट है, है ना। फिर हमारा और कौन कौन से है, डेक्सट्रोज आता है इसमें, और फिर हमारा सोर्बिटोल है, सुक्रोज है, तो ये सारे हमारे क्या है, डाइलुएंट के एग्जाम्पल है। लैक्टोज हो गया, ये तो मोस्ट कॉमनली यूज़ है। फिर हमारा डेक्सट्रोज है, मैनिटोल है, सोर्बिटोल है, सुक्रोज है, ये सारे डाइलुएंट है। और एक और डाइलुएंट होते हैं एमडेक्स एंड सेलुटैब, तो ये थोड़े से अलग से नाम है तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना, एमडेक्स और सेलुटैब। तो एमडेक्स और सेलुटैब क्या होते हैं, ये क्या होते हैं, आपकी हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च होती है, है ना। अब देखिए स्टार्च जो है वो भी एज अ डाइलुएंट यूज़ करी जाती है। स्टार्च जो है हमारी बाइंडर भी होती है और स्टार्च हमारे डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट तो होता ही है, है ना। तो आपकी जो हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च होती है कौन सी, एमडेक्स और सेलुटैब, तो ये क्या है, एज अ डाइलुएंट यूज़ किए जाते हैं। एमडेक्स एंड सेलुटैब याद रखना है। एमडेक्स और सेलुटैब क्या है, हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च है which are used as binder, मतलब कि डाइलुएंट। ओके, फिर हमारा ग्रैनुलेटिंग एजेंट आता है। ग्रैनुलेटिंग एजेंट जो है ग्रैनुल्स बनाने में जो हेल्प करेंगे, जो पाउडर होता है उससे ग्रैनुल्स बनते हैं। ग्रैनुलेटिंग एजेंट जो, जो है किस में हेल्प करेंगे, पाउडर जो है उसको ग्रैनुल्स में कन्वर्ट करवाएंगे, है ना, ग्रैनुलेटिंग एजेंट्स। तो कौन कौन से एग्जाम्पल है, जैसे वाटर होता है, अल्कोहल होता है, स्टार्च म्यूसिलेज, म्यूसिलेज है स्टार्च का, तो ये सब आपके ग्रैनुलेटिंग एजेंट है जो जिससे आप ग्रैनुल्स बनाएंगे। ओके, फिर एक एक बताओ, मैंने आपको जब ये ड्राइंग पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि for drying of granules, granules की ड्राइंग के लिए, टैबलेट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो ग्रैन्यूल्स बनाए जाते हैं ना, तो उन ग्रैन्यूल्स को ड्राई करने के लिए मैंने आपको कौन सा जो है ड्रायर बताया था, ये आप मुझे बताओ अगर आपको याद है तो। हाँ, तो हमने कौन सा देखा था, फ्लूडाइज्ड बेड ड्रायर, है ना, फ्लूडाइज्ड बेड ड्रायर मैंने आपको बताया था। जो ग्रैन्यूल्स है टैबलेट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए ग्रैन्यूल्स जो बनाते हैं ना, उनकी ड्राइंग के लिए हमारा फ्लूडाइज्ड बेड ड्रायर आता है। ओके, तो मेरे हिसाब से सभी को याद ही होगा, है ना।
बाइंडिंग एजेंट होते हैं जो स्ट्रेंथ ग्रैनुल्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, तो बाइंड करेंगे मतलब एक तरीके से, तो अकेशिया कहते स्टार्च पेस्ट होता है। डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट क्या होता है, टैबलेट को डिसइंटीग्रेशन में हेल्प करेंगे। डिसइंटीग्रेशन का मतलब होता है टैबलेट का जो है स्मॉलर पार्टिकल्स में ब्रेक डाउन होना, टूटना टैबलेट्स का, है ना। तो टैब डिसइंटीग्रेशन डिसइंटीग्रेटिंग जो एजेंट होते हैं तो मतलब इसमें क्या करते हैं, टैबलेट जो होती है स्मॉलर पार्टिकल्स में ब्रेक डाउन होती है। तो एग्जाम्पल्स में आपका स्टार्च आता है, सुपर डिसइंटीग्रेंट में स्टार्च ग्लाइकोलेट आता है, और आपका जो है हमने देखिए एमडेक्स और सेलोटैब तो क्या देखे थे, हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च थे जो एज ए डाइलुएंट यूज हो रहे थे। अब आपके एक्सप्लोटैब और प्राइमोजेल क्या होते हैं, मॉडिफाइड स्टार्च होते हैं जो as a disintegrating agent use होंगी। कौन सी, Explotab and Primojel, Explotab and Primojel क्या है, modified starch used as disintegrant. Explotab and Primojel याद रखना है, एक्सप्लोटैब एंड प्राइमोजेल। और वो क्या था, Amdex and Celutab hydrolysed starch, Explotab and Primojel modified starch. ये डिसइंटीग्रेंट्स है, वो डाइलुएंट्स थे, है ना। तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था बट आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। लुब्रिकेंट का क्या काम होता है, ये कह रहे हैं ये सब्सटेंस रिड्यूस करते हैं इंटर पर्टिकुलर जो फ्रिक्शन होता है पार्टिकल का, पार्टिकल के बीच में फ्रिक्शन जो होता है ना उसको रिड्यूस करेंगे during compression and friction between tablet and die के बीच में फ्रिक्शन को कम करेंगे, है ना। Tablet and die wall during ejection, जब टैबलेट को इजेक्ट करेंगे ना अपन तो टैबलेट और डाई वॉल के बीच में जो फ्रिक्शन है ना तो उसको भी हमारे लुब्रिकेंट कम करेंगे। और जो आ, कह रहे इंटर पार्टिकुलर फ्रिक्शन जो होता है कंप्रेशन के दौरान उसको भी ये रिड्यूस करेंगे। तो इसके एग्जाम्पल में कौन कौन से है, जैसे टैल्क होता है, मैग्नीशियम स्टीरेट होता है, कैल्शियम स्टीरेट होता है। ओके, ये हमारे लुब्रिकेंट होते हैं। फिर हमारे ग्लाइडेंट, देखिए ग्लाइडेंट और also known as flow promoter. Okay, तो फ्लो प्रमोटर भी बोला जाता है ग्लाइडेंट को। तो ये क्या करते हैं, फ्लो को प्रमोट करेंगे, improve the flow property of granules from hopper to die of the tablet machine, है ना। तो ये क्या करते हैं, फ्लो जो होता है ग्रैनुल्स का उसको प्रमोट करेंगे। तो होपर से जो डाई में ग्रैनुल्स आते हैं ना, ग्रैनुल्स की मूवमेंट होती है कि होपर से डाई में आते हैं, तो कह रहे हैं कि ये ग्रैनुल्स जो होपर से डाई में आते हैं तो उसको आ, उसको प्रमोट करते हैं, मतलब आ, ये क्या करते हैं, फ्लो प्रॉपर्टी को इम्प्रूव करेंगे, improve flow property of granules from hopper to die of the tablet machine. तो इसके एग्जाम्पल्स में हमारे टैल्क आता है और आपका सोडियम क्लोराइड आता है, है ना, और मैग्नीशियम स्टीयरेट आता है, बोरिक एसिड आता है, स्टार्च भी आता है, कैल्शियम स्टीयरेट भी आता है। कैल्शियम एंड मैग्नीशियम स्टीयरेट तो हमने पढ़े हैं लुब्रिकेंट में, तो ये ग्लाइडेंट भी होते हैं। Talc, sodium chloride, boric acid, starch, ये सारे। स्वीटनिंग एजेंट क्या करेंगे, जो स्वीटनेस प्रोवाइड करेंगे, तो इसमें नेचुरल होते हैं, सिंथेटिक होते हैं, है ना। तो नाम से पता लग रहा है स्वीटनिंग एजेंट, है ना। तो नेचुरल में मैनिटोल होता है जो आपका च्यूएबल टैबलेट में यूज़ होता है, सोर्बिटोल होता है, और आपके सिंथेटिक में हमारा सैकरिन आता है, एस्पार्टेम आता है। देखिए सैकरिन जो है ये क्वेश्चन बहुत बार आया कि भाई 500 टाइम स्वीटर देन सुक्रोज होता है सैकरिन। सैकरिन का एक ही क्वेश्चन बना है कि भाई 500 टाइम स्वीटर, स्वीटर देन सुक्रोज कौन सा है, तो हमारा सैकरिन जो होता है 500 टाइम स्वीटर देन सुक्रोज होता है। और ये बिटर आफ्टर टेस्ट होता है और कार्सिनोजेनिक होता है, ये ध्यान रखना है भाई। इसके बारे में, सैकरिन के बारे में सारी बातें पूछी हुई है एग्जाम में। एस्पार्टेम 200 टाइम स्वीटर देन सुक्रोज होता है। एस्पार्टेम कितना स्वीट है, 200 टाइम स्वीटर देन सुक्रोज होता है। और इसकी एक डिसएडवांटेज और क्या है इसकी कि भाई lack of stability in the presence of moisture, moisture की प्रेजेंस में जो है इसमें स्टेबिलिटी की प्रॉब्लम हो जाती है, lack of stability in presence of moisture. तो ये आपके सैकरिन और एस्पार्टेम जो है हो गई, याद रखना है, क्वेश्चन बनता है, इंपॉर्टेंट है। फिर जो है हमारे टैबलेट के डिफेक्ट आते हैं, तो टैबलेट के डिफेक्ट तो मतलब कि बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो टैबलेट का पूरा ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है, है ना। तो देखिए आपका इसमें कैपिंग आता है। कैपिंग का मतलब क्या होता है, पार्शियल और कंप्लीट रिमूवल ऑफ टॉप और bottom portion of the tablet. Tablet का टॉप ऊपर वाला पोर्शन या नीचे वाला पोर्शन जो है उसका पार्शियल या कंप्लीट रिमूवल हो जाए तो उसे कहेंगे कैपिंग, है ना। नाम से पता लग रहा हो कि भाई कैप जो है ना वो मतलब कि उससे रिलेटेड है ये, तो टॉप या बॉटम जो पोर्शन है टैबलेट का वो रिमूव हो जाता है पार्शली और कम्प्लीटली, ओके, ध्यान रहेगा। फिर लैमिनेशन, एल से लैमिनेशन, एल से लेयर, बहुत बार देखिए डिफेक्ट के ऊपर बहुत से एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। एल से लैमिनेशन और एल से लेयर, टैबलेट्स जो होते हैं लेयर्स में सेपरेट हो जाती है, separation of tablet into two और मोर डिस्टिंक्ट लेयर, इसे हम लैमिनेशन कहेंगे। चिपिंग, चिपिंग का मतलब होता है breaking of tablet edge, tablet के जो एजेस होते हैं ना वो ब्रेक हो जाते हैं, तो उसका मतलब है चिपिंग। स्टिकिंग, स्टिकिंग का मतलब होता है टैबलेट जो है डाई वॉल, जो आपकी डाई है ना, डाई की वॉल से टैबलेट अडहेयर हो जाएगी। किसे डाई है आपकी डाई है ना, डाई की वॉल से टैबलेट अडहेयर हो जाएगी, वो स्टिकिंग। पिकिंग का मतलब है कि small amount of material from tablet is sticking to and being removed off from the tablet surface by punch face. जो पंच का फेस है वहाँ पर स्टिक हो गया और रिमूव हो गया थोड़ा सा जो टैबलेट का material, small amount of material from a tablet is sticking to, sticking पर तो स्टिक हो गया पंच के फेस से और वहाँ से रिमूव कर लिया गया, पंच के फेस से स्टिक हो गया ना तो टैबलेट से रिमूव हो गया, and being removed off from the surface tablet surface by punch face. तो ये आपका है पिकिंग, पिकिंग हो गया मतलब पिक कर लिया, पंच के फेस ने थोड़ा सा टैबलेट जो है मटेरियल को पिक कर लिया, है ना।
ओके, फिर आपका मोटलिंग, मोटलिंग है unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. Mottling क्या है? Describe unequal distribution of colour on the surface of tablet, इसे हम मोटलिंग कहेंगे। ये मोटलिंग वाला और लैमिनेशन वाला तो पता नहीं कितनी ही बार रिपीट हुआ है, मोटलिंग और लैमिनेशन, बाकी सारे ही इंपॉर्टेंट टैबलेट के डिफेक्ट। ओके, अभी कोटिंग के बारे में पढ़ेंगे, टैबलेट की कोटिंग के बारे में। तो देखिए टैबलेट की कोटिंग क्यों करते हैं भाई, टैबलेट है आपकी, कोटिंग क्यों करते हो, इसकी क्या पर्पस है? देखिए आपका जो है अनप्लीजेंट, मतलब कि जो टेस्ट अच्छा नहीं होता उसको मास्क करने के लिए, है ना, तो टेबलेट का जो अनप्लीजेंट टेस्ट है उसको मास्क करने के लिए करेंगे। इम्प्रूव अपीयरेंस, इम्प्रूव दिखने में वो अच्छी लगे। कंट्रोल साइट, कोटिंग से हम साइट ऑफ एक्शन मतलब कहाँ पर ये अपना काम करेगी इसे भी कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कि एंटेरिक कोटिंग करते हैं तो मेडिकामेंट जो है हमारा इंटेस्टाइन में जाके रिलीज होता है स्टमक की बजाय, क्योंकि हमने उसको एंटेरिक कोटिंग कर दिया है ना, तो हम साइट ऑफ एक्शन को भी हम लोग कंट्रोल कर पा रहे हैं इससे। कह रहे प्रोड्यूस सस्टेन रिलीज प्रोडक्ट भी, सस्टेन रिलीज प्रोडक्ट भी इसे प्रोड्यूस होते हैं कोटिंग से। तो ये सारे पर्पस है, ऑब्जेक्टिव्स है कोटिंग के कि भाई टैबलेट की कोटिंग क्यों करी जाती है। अब कोटिंग के लिए कौन कौन सी प्रोसेस यूज़ होती है, तो आपका एक तो पेन कोटिंग होता है, एक प्रेस कोटिंग होता है। तो पेन कोटिंग जो है वो किसके लिए यूज़ करते हो, शुगर कोटिंग के लिए, फिल्म कोटिंग के लिए और एंटेरिक कोटिंग के लिए हमारा पेन कोटिंग यूज़ होगा। शुगर कोटिंग, फिल्म कोटिंग और एंटेरिक कोटिंग के लिए कौन सा यूज़ होगा, पेन कोटिंग, और एक प्रेस कोटिंग होता है। ओके, तो शुगर कोटिंग के बारे में पढ़ लो। देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, शुगर कोटिंग के डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस है, सीलिंग, सब कोटिंग, पॉलिशिंग, आपका जो है आ, क्या आएगा अभी आगे सारे लिखे हुए मैंने, फिनिशिंग है ना, पॉलिशिंग। तो देखिए ये जो स्टेजेस है शुगर कोटिंग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन बना है। सबसे पहले सीलिंग होता है। सीलिंग क्यों करा जाता है कि भाई मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए, प्रिवेंट मॉइस्चर पेनिट्रेशन। तो इसमें आपका शीलैक और जीन को यूज़ किया जाता है, दोनों नाम याद रखना है, शीलैक और जीन को यूज़ करेंगे सीलिंग में। और ये क्यों करते हैं, ताकि मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट किया जा सके, तो इसके लिए सीलिंग किया जाता है, या फिर सील कोटिंग भी बोल सकते हो। फिर आपका सब कोटिंग आता है, तो सब कोटिंग में देखिए आपका जो है जिलेटिन और अकेशिया को यूज़ किया जाता है। और ये करते क्यों हैं, कह रहे round off the tablet, tablet जो है उसको राउंड बनाने के लिए, बिल्ड अप द, और इसमें, इसमें जो टेबलेट का साइज बिल्ड होता है, ओके, तो टैबलेट का जो है बल्क है, टैबलेट का जो साइज है वो सब कोटिंग में टैबलेट का साइज बिल्डअप होता है। सिरप कोटिंग होता है। अब ऐसे कहें आपको कि भाई कौन से स्टेज में, कौन से स्टेप में कलरेंट्स ऐड किए जाते हैं, तो सिरप कोटिंग वाले स्टेप में कलरेंट्स ऐड किए जाते हैं। कह रहे कलरिंग मटेरियल्स और ओपेसिफाइंग एजेंट्स ऐड करते हैं, है ना। बाकी इससे टैब ये टैबलेट को स्मूथनेस भी प्रोवाइड करेगी, है ना। फिर फिनिशिंग में भी टैबलेट स्मूथ बन जाएगी, फिनिशिंग होता है। पॉलिशिंग में आपका जो है एलिगेंस टैबलेट का वो मतलब कि शाइनिंग अपीयरेंस हो जाती है। तो इसमें बीज वैक्स जो है पॉलिशिंग के लिए यूज़ करेंगे तो टैबलेट आपकी शाइनी अपीयरेंस देगी।
है ना, एलिगेंस इंप्रूव हो जाएगी टैबलेट की। ओके, तो ये डिफरेंट डिफरेंट हमारे स्टेजेस थे शुगर कोटिंग में, तो याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Seal coating, sub coating, syrup coating, finishing, polishing, है ना। मॉइस्चर पेनिट्रेशन प्रिवेंट करने के लिए हमने सील कोटिंग करा, है ना। सील कोटिंग मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए शिलैक और जीन यूज़ किया गया। सब कोटिंग हमने करा कि भाई इसमें जो है टैबलेट का साइज बिल्डअप होता है, अकेशिया और जेलेटिन यूज़ किया जाता है। सिरप कोटिंग में कलरेंट्स कौन से स्टेप में ऐड करोगे, सिरप कोटिंग में। फिनिशिंग टैबलेट को स्मूथ करेगा, पॉलिशिंग में बीज वैक्स ऐड करेंगे जिससे टैबलेट हमारी शाइनी अपीयरेंस देगी। ओके, अभी जो फिल्म कोटिंग में जो है पॉलीमर यूज़ किए जाते हैं तो इन्हें फिल्म पॉलीमर बोल दीजिए। तो इसमें एच पी एम सी जैसे हाइड्रोक्सी प्रोपाइल, तो इसकी फुल फॉर्म देख लेना, हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी होता है एच से hydroxy propyl methyl cellulose. Okay, H E M C hydroxy ethyl methyl जो है hydroxy ethyl methyl cellulose. Okay, फिर आपके एंटेरिक कोटिंग के बारे में, तो एंटेरिक कोटिंग में मैंने आपको बताया टैबलेट जो है वो स्टमक में डिसइंटीग्रेट ना होके इंटेस्टाइन में जाके डिसइंटीग्रेट होती है। Tablet will not disintegrate in stomach, tablet disintegrate होती है इंटेस्टाइन में, क्योंकि जो है इंटेस्टाइन में जाके डिसइंटीग्रेट होगी, अपना मेडिकामेंट इंटेस्टाइन में जाके रिलीज करती है। तो क्या enteric coating is done due to following reasons, कौन कौन से रीजंस हैं जिनकी वजह से हमें एंटेरिक कोटिंग करनी पड़ती है, है ना। देखिए मेडिकामेंट प्रोड्यूस सीवियर इरिटेशन, ऐसे मेडिकामेंट जो स्टमक में इरिटेशन प्रोड्यूस करे तो ऐसे मेडिकामेंट्स के लिए हमें एंटेरिक कोटिंग करनी पड़ती है ताकि वो स्टमक में मेडिकामेंट रिलीज ही नहीं हो, इंटेस्टाइन में जाके रिलीज हो। फिर क्या एक्शन ऑफ मेडिकामेंट, अगर हमें मेडिकामेंट का एक्शन इंटेस्टाइन में ही रिक्वायर्ड है, स्टमक में रिक्वायर्ड ही नहीं है, तो हम क्या करेंगे, एंटेरिक कोटिंग प्रोवाइड कर देंगे ताकि वो मेडिकामेंट इंटेस्टाइन में जाके ही रिलीज होगा। फिर कह रहे medicament get destroy by acidic medium of stomach, ऐसे मेडिकामेंट जो स्टमक के एसिडिक मीडियम से डिस्ट्रॉय हो जाते हैं तो उन्हें भी हम एंटेरिक कोटिंग प्रोवाइड करेंगे ताकि मेडिकामेंट स्टमक में रिलीज हो ही ना, वो इंटेस्टाइन में जाके ही रिलीज हो। फिर कह रहे absorption is better in the stomach intestine, ऐसे मेडिकामेंट जिनका एब्जॉर्प्शन इंटेस्टाइन में बेटर हो तो उसके लिए एंटेरिक कोटिंग प्रोवाइड की जाएगी, है ना। और इसके लिए और डिलेड एक्शन अगर हमें रिक्वायर्ड होता है तो भी हम एंटेरिक कोटिंग करते हैं। तो इसके लिए मटेरियल कौन कौन से यूज़ होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था C A P cellulose acetate phthalate enteric polymer होता है, शिलैक भी यूज़ होता है, C A P cellulose acetate phthalate है, और भी बहुत से हैं बट मैंने इसमें इंपॉर्टेंट लिखे हुए हैं। ओके, तो एंटेरिक कोटिंग मटेरियल भी याद रखना। अब एक टर्म आती है माइक्रो एनकैप्सुलेशन। माइक्रो एनकैप्सुलेशन का मतलब क्या है? ये एक प्रोसेस है जिसमें क्या करते हैं, थिन कोटिंग अप्लाई करते हैं to small particles of solids, droplet of liquid या डिस्पर्जन। तो इससे जो माइक्रो कैप्सूल्स बनते हैं, तो ये आपका माइक्रो एनकैप्सुलेशन होता है। थिन कोटिंग अप्लाई करी जाती है small particles of solid, droplet of liquid या डिस्पर्जन, इन सब में क्या है, थिन कोटिंग अप्लाई करेंगे, तो ये हमारा माइक्रो एनकैप्सुलेशन होता है। कौन कौन सी टेक्निक होती है माइक्रो एनकैप्सुलेशन के लिए? इसमें हमारा पैन कोटिंग आता है, क्या आता है, पैन कोटिंग आता है, फ्लूडाइज्ड बेड कोटिंग आता है, कोसर्वेशन आता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक डिपोजिशन आता है, वैक्यूम डिपोजिशन आता है, पॉलीमराइजेशन आता है, मल्टी ओरिफिस सेंट्रीफ्यूगल प्रोसेस आता है। तो ये सारे हमारे टेक्निक्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट माइक्रो एनकैप्सुलेशन के टेक्निक्स हैं। Pan coating, fluidised bed coating, coacervation, ये कोसर्वेशन एग्जाम में बना हुआ है question, okay. Electrostatic deposition, vacuum deposition, polymerisation, multi orifice centrifugal process, तो नाम तो एटलीस्ट हमें पता होने चाहिए। फिर आपके जो है फिल्म डिफेक्ट है ना, तो मतलब जो आपकी कोटिंग है तो उसके डिफेक्ट कौन कौन से होते हैं। तो इसमें एक तो आपका स्टिकिंग एंड पिकिंग आता है, जो आपने स्टिकिंग एंड पिकिंग पढ़ा वही रफनेस आता है भाई, कोटिंग करने से थोड़ी सी टैबलेट जो है रफ हो जाएगी। ऑरेंज पील इफेक्ट इंपॉर्टेंट है, कह रहे इसमें होता है inadequate spreading of coating solution before drying. Dry करने से पहले ही कहते हैं जो कोटिंग सॉल्यूशन होता है वो इनएडिक्वेटली स्प्रेड हो जाता है, है ना। ब्रिजिंग होता है, ब्रिजिंग एंड फिलिंग होता है, ब्लिस्टरिंग होता है, ब्लिस्टर्स की फॉर्मेशन हो जाती है, हेजिंग या डल फिल्म, फिल्म डल हो जाएगी, क्रैकिंग होता है। तो ये सारे हमारे फिल्म डिफेक्ट हैं, ओके। फिर हमारे इवैल्यूएशन आता है, क्वालिटी कंट्रोल आता है। टैबलेट्स के इवैल्यूएशन के लिए डिफरेंट डिफरेंट हमारे पैरामीटर्स हैं। तो एक तो आपका शेप जो है, तो मैंने आपको बताया सर्कुलर होनी चाहिए, फ्लैट या कॉन्वेक्स शेप होनी चाहिए, है ना। फिर आपका वेट वेरिएशन है ना, तो वेट वेरिएशन के लिए कौन कौन से पैरामीटर्स हैं, तो देखिए आपको ये टेबल दिया हुआ है कि जो है average weight of a tablet deviation दिया हुआ है एक तरफ, एक तरफ परसेंटेज कितना डेविएशन अलाउड है, है ना। एक तरफ जो है वेट है और एक तरफ परसेंटेज ये डेविएशन है, भाई इतना परसेंट डेविएशन अलाउड होता है। कहते हैं ये एटी एम जी है ना, M G small M M G आएगा, एटी एम जी और लेस। अगर टैबलेट अस्सी एम जी या उससे कम है तो टेन परसेंट का डेविएशन अलाउड होता है। फिर कह रहे हैं more than eighty M G and less than two fifty M G, अगर एटी एम जी से ज़्यादा है, टू फिफ्टी एम जी से कम है तो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का डेविएशन अलाउड है। आप कह रहे हैं टू फिफ्टी एम जी से ज़्यादा हो, टू फिफ्टी एम जी या मोर, कह रहे टू फिफ्टी एम जी हो या उससे ज़्यादा हो तो फाइव परसेंट का डेविएशन अलाउड होता है, है ना। तो ये आपने याद ही रखने हैं, क्योंकि आपसे पूछ लेंगे भाई आज जैसे वेट है हमारी टैबलेट का हंड्रेड एम जी है तो कितने परसेंट का डेविएशन अलाउड है, तो हंड्रेड एम जी किस में आएगा, मोर देन एट्टी एम जी और लेस देन टू फिफ्टी एम जी में आ गया तो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का वेरिएशन जो है वेट का अलाउड है। ओके, तो ये आपको वेट वेरिएशन का पैरामीटर्स याद रखना है। फिर डिसइंटीग्रेशन का मतलब आपका टैबलेट जो है स्मॉलर पार्टिकल्स में ब्रेकडाउन होती है ना, टूटती है टैबलेट, तो सबसे पहले जब आप टैबलेट लेते हो सबसे पहला स्टेप तो हमारा डिसइंटीग्रेशन ही होता है, पहले तो वो टूटती है, है ना। हाँ, तो देखिए आपको जो है इसमें डिसइंटीग्रेशन टाइम पूछा जाता है डिफरेंट डिफरेंट टैबलेट्स का, तो मैंने ये टेबल इसमें लिखी हुई है। देखिए सोल्यूबल या डिस्पर्सिबल टैबलेट्स जो है इसका डिसइंटीग्रेशन टाइम थ्री मिनट्स है सोल्यूबल या डिस्पर्सिबल टैबलेट्स का। सबलिंगुअल टैबलेट्स जो टंग के नीचे आपने रखी थी उसका भी डिसइंटीग्रेशन टाइम थ्री मिनट्स होगा। इफरवेसेंट टैबलेट्स जिसमें हमारा आ, जो sodium bicarbonate, citric acid, tartaric acid use किया गया था तो उसका डिसइंटीग्रेशन टाइम फाइव मिनट्स होता है। अनकोटेड टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम फिफ्टीन मिनट्स होता है। अब फिल्म कोटेड टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम थर्टी मिनट्स होता है। शुगर कोटेड टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम सिक्सटी मिनट्स होता है। एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स जो होती हैं तो इनका डिसइंटीग्रेशन टाइम थ्री आवर्स होता है। और हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स का थर्टी मिनट और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स का सिक्सटी मिनट या वन आवर होता है। तो ये आपने डिसइंटीग्रेशन टाइम याद रखने हैं। ओके, तो आपके इवैल्यूएशन के पैरामीटर में हमने डिसइंटीग्रेशन देख लिया, वेट वेरिएशन देख लिया, अभी जो है डिसोल्यूशन है ना। तो डिसोल्यूशन जो होता है क्यों करते हैं, मतलब कि कह रहे हैं ये टेस्ट जो होता है is done for measuring the amount of time, कितना टाइम लगता है, कितना टाइम रिक्वायर होता है, amount of time require for the given percent of drug substance in a tablet to go into solution. Tablet को सॉल्यूशन की फॉर्म में कन्वर्ट होने में कितना टाइम लगता है, amount of time required for a given percent of drug, आपका जो आपको दिया गया है इतना परसेंट ड्रग सब्सटेंस है उसको टैबलेट से सॉल्यूशन की फॉर्म में जाने में कितना टाइम लगेगा अंडर स्पेसिफिक कंडीशंस। तो ये हमारा होता है, ये डिसोल्यूशन रेट में हम मेजर करते हैं। तो इसके लिए आपका अपरेटस होता है, है ना। जो अपरेटस होता है उसमें क्या होता है, सिलेंड्रिकल वेसल होता है और वो थाउजेंड एम एल कैपेसिटी का सिलेंड्रिकल वेसल होता है। और टेम्परेचर जो होता है डिसोल्यूशन जो अपरेटस है उसमें जो टेम्परेचर होता है वो ये याद रखना thirty seven plus minus zero point five degree Celsius का टेम्परेचर होता है इसमें, है ना। अब एक बात और लिखी हुई है, कह रहे कि जब आपको कह रहे गो, गोल्ड कोटेड बास्केट को प्रेफर करेंगे, जब हम एसिड मीडियम को यूज़ करेंगे ना तो जो कोटिंग है वो गोल्ड की कोटेड बास्केट जो होती है वो यूज़ करी जाती है डिसोल्यूशन अपरेटस में, है ना। तो ये सारी बातें थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। फिर हमारा जो फ्राइबिलिटी इवेल्युएशन में हमारा फ्राइबिलिटी टेस्ट आता है। तो फ्राइबिलिटी हम डिटरमाइन करते हैं रोचे फ्रैबिलेटर आता है। इसका जो अपरेटस है वो क्या है, रोचे फ्रैबिलेटर है। तो आपसे नाम भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसमें जो है टैबलेट को छः इंच की हाइट से ड्रॉप करते हैं, ओके। और जो ये अपरेटस है ये ऑपरेट होता है 25 रिवोल्यूशन पर मिनट, है ना। एक मिनट में कितने हैं, 25 आरपीएम, मतलब कि 25 रिवोल्यूशन पर मिनट, और 400 रिवोल्यूशन मतलब कि चार मिनट, क्योंकि एक रिवोल्यूशन जो एक मिनट में क्या कह रहा है 25 रिवोल्यूशन पर मिनट, एक मिनट में 25 रिवोल्यूशन, तो चार मिनट में 100 हो गए, तो कह रहे 100 रिवोल्यूशन के लिए इसे ऑपरेट करते हैं चार मिनट की ड्यूरेशन में, ओके। तो ये फ्राइबिलिटी टेस्ट में हमें याद रखना है। फिर हमारा हार्डनेस, टैबलेट की हार्डनेस को भी मेजर करते हैं, तो मिनिमम हार्डनेस कितनी होनी चाहिए, फोर टू फाइव किलोगा किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर जो है हमारी मिनिमम हार्डनेस होती है, है ना। ये आपकी यूनिट भी देखना आप, किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर है। और जो डिवाइस यूज़ होते हैं हार्डनेस के लिए, मतलब जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ है टैबलेट की, है ना, तो वो उसके लिए कौन कौन से डिवाइस यूज़ होते हैं, तो इसके लिए आपके डिफरेंट डिफरेंट टेस्टर्स हैं, है ना। मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो है हम हार्डनेस से ही डिटरमाइन करते हैं, तो हार्डनेस टेस्टर है डिफरेंट डिफरेंट, तो ये नाम याद होने चाहिए। एग्जाम में बनता है कौन सा जो है हार्डनेस टेस्टर है। मोनसेंटो हार्डनेस टेस्टर आता है, फाइजर हार्डनेस टेस्टर आता है, स्ट्रॉन्ग कोब हार्डनेस टेस्टर आता है, हैबरलिन हार्डनेस टेस्टर आता है, जिसे ये क्या लिखा हुआ है, क्लीनी गियर हार्डनेस टेस्टर भी बोला जाता है, ओके। तो ये सारे नाम आपको याद रखने हैं, मोनसेंटो, फाइजर, स्ट्रॉन्ग कोब और ये हैबरलिन, ये सारे हमारे हार्डनेस टेस्टर होते हैं, हार्डनेस को मेजर करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, है ना। अभी कलर के लिए जो है आपके कलर एंड ग्लोस जो है उसको डिटरमाइन करेंगे किससे हम, रिफ्लेक्टेंस स्पेक्ट्रोफोटोमीटर होता है, माइक्रो रिफ्लेक्टेंस फोटोमीटर होता है, ट्रिस्टीम्यूलस कैलोरीमेट्रिक मेजरमेंट होता है। तो ये सारे कलर एंड ग्लोस के लिए होते हैं। और ऑर्डर के लिए हमारा क्या आता है, पैनल टेस्ट आता है, ओके। तो ये सारा हो गया हमारा टैबलेट्स के बारे में, ओके। तो अभी जो है आ, कुछ क्वेश्चंस लिख आ, हम सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हैं तो सारे क्वेश्चंस तो इस वीडियो में कवर नहीं हो पाएंगे ना। तो देखिए कुछ क्वेश्चंस हम कर लेते हैं। देखिए डाइलुएंट जो है वो ऐड करते हैं टैबलेट्स में, आ, किसके लिए ऐड किए जाते हैं, तो क्या कहते कह रहे हैं कि डिसइंटीग्रेशन में हेल्प करेंगे, इंक्रीज करेंगे the bulk of the tablet, increase the stability या ऑल। कह रहे डाइलुएंट, डाइलुएंट को हमने और क्या कहा, diluent are also known as fillers, इन्हें फिलर्स भी कहते हैं, है ना।
तो डिसइंटीग्रेशन में तो हमारे डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट हेल्प करेंगे, डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट होते हैं। तो डाइलुएंट क्या करते हैं, ये बल्क जो होता है टैबलेट का, ये बल्क बढ़ाते हैं, increase the bulk of the tablet, है ना, क्योंकि मेडिकामेंट की जो क्वांटिटी बहुत स्मॉल होती है तो उसको टैबलेट में कन्वर्ट करना बहुत ही, आ, जो है चैलेंजिंग है। तो इसको, इसके लिए जो है हमारे इनर्ट सब्सटेंस यूज़ किए जाते हैं, है ना, जो एक्सी-, एक्सीपिएंट्स के साथ उन्हें ऐड किया जाता है। तो उन एक्सीपिएंट्स को जब हम पढ़ते हैं तो उसमें हमारा डाइलुएंट आता है, बाइंडर आता है, डिफरेंट डिफरेंट सारे एक्सीपिएंट्स आते हैं, है ना। तो ये क्या होता है, आ, बल्क को बढ़ाते हैं हमारे diluent. Next commonly used diluent, तो मोस्ट कॉमनली यूज्ड डाइलुएंट मैंने आपको क्या बताया, benzoic acid, span, gum acacia या लैक्टोज। तो लैक्टोज होता है मोस्ट कॉमनली यूज्ड डाइलुएंट होता है। Diluent used in tablet formulation, तो डाइलुएंट कौन सा है, लैक्टोज तो है, स्टार्च भी एज डाइलुएंट यूज्ड होता है, है ना, और डाइकैल्शियम फॉस्फेट, डाइकैल्शियम सल्फेट, ये सारे हमारे डाइलुएंट है। तो ऑल हो जाएगा option D. Next, in the preparations of tablet powdered medicament are mixed. कह रहे टैबलेट की प्रेपरेशंस में जो पाउडर्ड मेडिकामेंट जो होते हैं ना, मेडिकामेंट पाउडर मेडिकामेंट है, उनको मिक्स करते हैं, क्यों, तो रिड्यूस टोटल वॉल्यूम रिड्यूस करने के लिए, to increase adsorption, to reduce inter particulate friction, या फिर टू इंक्रीज एडहेसिवनेस। तो देखिए वो जो, आ, पाउडर मेडिकामेंट्स को मिक्स करते हैं ताकि उनकी एडहेसिवनेस जो है वो इंक्रीज हो सके, ऑप्शन डी हो जाएगा। मतलब which one is not used as diluent in tablet manufacturing में डाइलुएंट नहीं है, लैक्टोज होता है, कैल्शियम सल्फेट होता है, कैल्शियम फॉस्फेट भी होता है, और एमडेक्स या एक्सप्लोटैब। देखिए एमडेक्स और सेलुटैब है ना, ये मैंने आपको क्या बताए थे, एमडेक्स और सेलुटैब क्या होते हैं, ये हमारे हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च होती हैं which are used as diluent. Emdex and Celutab था, है ना। प्राइमोजेल और एक्सप्लोटैब तो मॉडिफाइड स्टार्च थी which are used as disintegrant, disintegrating agent होते हैं ये आपके एक्सप्लोटैब जो है। तो डाइलुएंट नहीं है, ऑप्शन डी एक्सप्लोटैब, है ना। तो एमडेक्स और सेलोटैब हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च बताइए आपको जो डाइलुएंट के तरीके से यूज होती है, और मॉडिफाइड स्टार्च है एक्सप्लोटैब एंड प्राइमोजेल जो डिसइंटीग्रेंट होती है। नेक्स्ट है ग्रैन्यूल्स आर फॉर्म्ड, कह रहे ग्रैन्यूल्स बनाए जाते हैं क्यों, granules are formed to increase the bulk, bulk को बढ़ाने के लिए, avoid uneven distribution of drug, increase activity of the drug या नन। तो ग्रैन्यूल्स बनाएंगे क्यों, ताकि जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन हो ना उसको अवॉइड कर सके हम लोगों के, avoid the uneven distribution of the drug. Next which one of these ingredient is used as binder, तो बाइंडर कौन सा है, लैक्टोज तो हमने मोस्ट कॉमनली यूज्ड डाइलुएंट पढ़ा, starch paste as a binder use किया था, सेलुलोज एंड स्टीयरिक एसिड, तो हमारा starch paste as a binder use होता है।
नेक्स्ट है which of the following filler is used to make bulk of the tablet. तो फिलर्स जो है उन्हें डाइलुएंट कहा जाता है। तो देख लीजिए आप, ये सिंपल है आपका, डाइलुएंट जो है बल्क को बढ़ाने के लिए यूज़ किए जाएंगे, ऑप्शन ए हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट है in the formulation of tablet, tablet की फॉर्मुलेशन में अकेशिया इज यूज्ड एज, तो अकेशिया, जिलेटिन, जो स्टार्च पेस्ट, ये सब क्या थे, बाइंडर, डाइलुएंट, लुब्रिकेंट, ग्लाइडेंट, तो ये हमारे बाइंडर होते हैं, है ना, ऑप्शन बी हो जाएगा। ए सॉरी बोल क्या दिया मैंने, लगाया सही है, ओके, तो ऑप्शन जो है बाइंडर, ऑप्शन ए। In tablet manufacturing PVP is generally used as, तो ग्लाइडेंट है, डिसइंटीग्रेंट है, बाइंडर है, डाइलुएंट है, तो क्या है, पीवीपी हमारा बाइंडर है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है the use of Solutab, Solutab का यूज बताइए कि टैबलेट मैन्युफैक्चरिंग में, डाइलुएंट, एड्सॉर्बेंट, एड्सॉर्बेंट, डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट या बाइंडिंग एजेंट। ओके, तो एमडेक्स, एमडेक्स और सेलुटैब क्या थी हमारी, हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च होती है which are used as diluent, और प्राइमोजेल और आपका क्या था, एक्सप्लोटैब, है ना, ये हमारी मॉडिफाइड स्टार्च थी which are used as disintegrant. तो आपका जो है सेलुटैब दिया है, तो ये हमारा डाइलुएंट हो गया, ऑप्शन ए। ओके, ने ये लिखा हुआ है एमडेक्स और सेलुटैब हमारे हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च होते हैं which are used as a diluent. Next है colour and gloss on tablet is determined by, तो मैंने बताया कलर एंड ग्लोस के लिए आपको reflectance spectrophotometer, micro reflectance photometer, tristimulus calorimetric measurement, तो आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। ओके, नेक्स्ट है इन टैबलेट मैन्युफैक्चरिंग टैल्क का क्या यूज है, ग्लाइडेंट है, लुब्रिकेंट है, प्लास्टिसाइजर्स हैं या इनमें से कुछ भी नहीं है। Talc is used as glidant, glidants are flow promoters. Okay, next है dash is use to increase the bulk when proportion of medicament is very small. Medicament जो है बहुत ही कम होता है क्वांटिटी में, तो बल्क को बढ़ाने के लिए क्या यूज़ किया था, ग्लाइडेंट्स, लुब्रिकेंट्स, बाइंडर या डाइलुएंट। तो बल्क को बढ़ाने के लिए हमारे डाइलुएंट यूज़ होते हैं जिन्हें फिलर्स भी कहते हैं। नेक्स्ट है स्टार्च में भी इंक्लूडेड इन टैबलेट मैन्युफैक्चर, तो स्टार्च का यूज़ क्या है। ओके, भाई डिसइंटीग्रेंट है, डाइलुएंट है, कलरिंग एजेंट या ओपेसिफाइंग एजेंट, तो स्टार्च आपका डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है A super disintegrant in tablet formulation, तो सुपर डिसइंटीग्रेंट का एग्जाम्पल बताना है। Sodium starch glycolate, starch, PVP, magnesium aluminium silicate, ये होता है sodium starch glycolate. Okay, next है talc and magnesium stearate are example of, तो टैल्क है, मैग्नीशियम स्टीयरेट है, किसकी एग्जाम्पल है? इमल्सिफाइंग एंड सस्पेंडिंग एजेंट्स है, लुब्रिकेंट्स है, डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स है, सोलवेंट्स है। तो ये हमारे लुब्रिकेंट है talc and magnesium stearate. Okay, next है substance use to impart elegance, tablet को एलिगेंस प्रोवाइड कराने के लिए कौन से सब्सटेंस यूज किए जाएंगे? कलरिंग एजेंट तो कलर प्रोवाइड करेंगे ना, फ्लेवरिंग एजेंट, स्वीटनिंग एजेंट या एड्सॉर्बेंट। तो एलिगेंस किससे इम्प्रूव, कलरिंग एजेंट से ही तो इम्प्रूव होगी है ना, तो आपके कलरिंग एजेंट जो है ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है function of lubricant in tablet formulation, तो लुब्रिकेंट का क्या फंक्शन है? Improve flow property of granules, reducing punch and die wear, facilitate tablet ejection from the die. देखिए लुब्रिकेंट के सारे ही फंक्शन है, ऑप्शन डी हो जाएगा। लुब्रिकेंट जो है जो आपका फ्लो प्रॉपर्टी को जो भी इम्प्रूव करेगा और पंच एंड डाई की वियर को रिड्यूस करेगा और टैबलेट के इजेक्शन के टाइम पे जो है ये टैबलेट को इजेक्शन को भी फैसिलिटेट करता है डाई से। ओके, नेक्स्ट है which of the following component in tablet are intended to promote flow of granules. Flow को प्रमोट करेंगे है ना, प्रमोट फ्लो ऑफ ग्रैन्यूल्स और powder material by reducing friction between the particle. तो फ्लो प्रमोटर्स आपसे पूछा हुआ है। डिसइंटीग्रेंट तो डिसइंटीग्रेशन में हेल्प करेंगे, एडहेसिव्स या डाइलुएंट या ग्लाइडेंट, तो ये ग्लाइडेंट होते हैं जिन्हें फ्लो प्रमोटर भी कहा जाता है, है ना। तो ये फ्लो को प्रमोट करते हैं by reducing friction between particles के बीच का फ्रिक्शन रिड्यूस करके। नेक्स्ट है लुब्रिकेंट के बारे में बताना है कि भाई ये क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे विस्कोसिटी, रिड्यूस करेंगे इंटर पार्टिकुलेट फ्रिक्शन, इंक्रीज करेंगे मोटिलिटी या फ्लूइडिटी डिक्रीज करेंगे। तो ये करते हैं, रिड्यूस करते हैं इंटर पार्टिकुलेट फ्रिक्शन को रिड्यूस कराते हैं lubricant. Next substance use to reduce friction during tablet compression and facilitate करता है ejection of tablet from die cavity. Die cavity से टैबलेट के इजेक्शन को फैसिलिटेट करेगा और रिड्यूस करेगा फ्रिक्शन ड्यूरिंग टैबलेट कंप्रेशन। तो लुब्रिकेंट है, ग्लाइडेंट है, एंटी एडहेरेंट है या ह्यूमेक्टेंट है, तो ये हमारे लुब्रिकेंट ही होते हैं, है ना, ऑप्शन ए हो जाएगा। जैसे glidant is use to, glidant का काम क्या है, फ्लो प्रोमोटर्स बोलते हैं, फ्लो को प्रमोट करते हैं, facilitate the flow of granules from hopper to die cavity, prevent adherent to granules to the punches, make shiny tablet and none. तो क्या करेंगे, flow of granules from hopper to die cavity, तो ग्रैन्यूल का फ्लो प्रमोट करेंगे, फ्लो प्रमोटर्स ग्लाइडेंट्स को कहा जाता है।
Next lubricant is use in tablet for. तो लुब्रिकेंट का क्या यूज़ है टैबलेट्स में, जो लुब्रिकेंट यूज़ होते हैं क्यों करते हो? डिसइंटीग्रेशन के लिए, बाइंडिंग के लिए, free flow of granules into machine and none. तो ये ऑप्शन सी हो जाएगा, free flow of granules into the machine. देखिए जो आपके लुब्रिकेंट्स है ये देखिए आपका एज अ ग्लाइडेंट भी काम करते हैं, एंटी एडहेरेंट भी काम करते हैं ना। तो ये जो है जो फ्लो फ्लो है ग्रैन्यूल्स का वो भी क्या करेंगे, जो है उसको भी इम्प्रूव करते हैं। नेक्स्ट है ग्लाइडेंट्स के बारे में पूछा, आप ग्लाइडेंट्स को तो कहते ही फ्लो प्रोमोटर्स हैं, तो improve flow of granule, flow property of granules, help in mixing, release obstruction, improve odour. तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा, improve flow property of granules. Next है what is a common excipient use in powder medications to improve flow ability and prevent caking को प्रिवेंट करेगा, फ्लो एबिलिटी को इंप्रूव करेगा, वही flow promoters, glidant, colouring agent, flavouring agent या प्रिजर्वेटिव। तो ये हमारे ग्लाइडेंट होते हैं, है ना। नेक्स्ट है which one of the following polymer is widely used in film coating of tablet. Tablet की फिल्म कोटिंग में यूज किया जाता है polymer, hydroxy propyl methyl cellulose, starch, acacia, glycerol. तो फिल्म कोटिंग के लिए पॉलीमर में हम मैंने आपको एच पी एम सी बताया था, hydroxy propyl methyl cellulose, option A हो जाएगा। Next micro crystalline cellulose is also known as sugar tab, new tab, Amdex या एविसेल। तो आपका होता है ये एविसेल होता है, micro M C C micro crystalline cellulose, तो इसको एविसेल भी बोला जाता है। ओके, एविसेल ध्यान रखना है, है ना। नेक्स्ट है which of the following is true, कौन सी बात सही है? स्टार आर एक्स फिफ्टीन हंड्रेड कह रहे free flowing and directly compressible starch होती है। कैब ओ सिल कह रहे कोलोइडल सिलिका को कहते हैं। Ac D sol internally cross linked sodium C M C या ओल। देखिए सारी ही बातें सही हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा all. Star R X fifteen hundred क्या है? Free flowing and directly compressible starch है। कैब ओ सिल कोलोइडल सिलिका है। एक डी सोल क्या है? Internally cross linked sodium C M C, carboxy methyl cellulose C M C. Okay, next है material used as coating agent for film coating. Film coating के लिए कोटिंग एजेंट होता है कौन सा मटेरियल है ना? पोविडोन या PEG, ethyl cellulose, hydroxy propyl methyl cellulose या ओल। देखिए सारे ही मटेरियल जो है कोटिंग के लिए यूज कर सकते हैं हम लोग, ऑप्शन डी हो जाएगा all. H P M C, hydroxy propyl methyl cellulose, E C ethyl cellulose या पोविडोन या पीईजी। ओके, नेक्स्ट है sugar coating tablet should be disintegrated within. तो डिसइंटीग्रेशन टाइम मैंने आपको बताया सारे के सारे टैबलेट्स का, है ना। तो शुगर कोटिंग का डिसइंटीग्रेशन टाइम क्या बताया था? फिफ्टीन मिनट्स दिया है। जो अनकोटेड टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम हमने फिफ्टीन मिनट्स देखा था, है ना। उसके बाद फिल्म कोटिंग टैबलेट्स का हमने थर्टी मिनट्स देखा था और उसके बाद हमारे शुगर कोटेड टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम हमने सिक्सटी मिनट्स देखा था, जो आपका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ओके, तो ये मैंने आपको टेबल सारी रिवाइज कराई है ना, तो आप ये सारे टेबल हम पढ़ चुके हैं। सोल्यूबल या डिस्पर्सिबल टैबलेट्स के लिए थ्री मिनट, सबलिंगुअल का भी थ्री मिनट, एफरवेसेंस का पाँच minute, uncoated fifteen minutes, film coating thirty minutes, sugar coated sixty minutes, enteric coating के लिए थ्री आवर्स, फिर हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स का थर्टी मिनट और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल का सिक्सटी मिनट, है ना। नेक्स्ट है disintegration time for sublingual tablet का हम आपसे पूछा है, थ्री मिनट, फिफ्टीन मिनट तो आपका अनकोटेड टैबलेट्स का होगा, थर्टी मिनट फिल्म कोटेड के लिए, सिक्सटी मिनट शुगर कोटेड के लिए, बचा ऑप्शन ए थ्री मिनट हो जाएगा सबलिंगुअल टैबलेट्स का disintegration time. Next Avicel is, Avicel क्या है? माइक्रो क्रिस्टलाइन सेलुलोज है, लैक्टोज है, hydrolysed starch, di calcium, dibasic calcium phosphate. तो एविसल हमने एमसीसी देखा था, माइक्रो क्रिस्टलाइन सेलुलोज होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा, है ना। Next which method of preparation of tablet is also known as slugging, pre compression और डबल कंप्रेशन, ठीक है। कौन सा मेथड है जिसे स्लगिंग भी कह सकते हो, प्री कंप्रेशन भी कह सकते हो या डबल कंप्रेशन भी। इनडायरेक्ट कंप्रेशन को, net granulation, dry granulation, direct compression, है ना। तो ये हमारा ड्राई ग्रैनुलेशन होता है। ड्राई ग्रैनुलेशन को कहते हैं स्लगिंग भी कह देंगे, प्री कंप्रेशन भी कह देंगे और डबल कंप्रेशन भी कह सकते हैं। किसको? ड्राई ग्रैनुलेशन को, है ना। Slugging is another name of dry granulation, it is also known as pre compression और double compression. Next slugging process is used in the following preparations. तो स्लगिंग प्रोसेस यूज की जाते कौन सी प्रेपरेशंस में? कैप्सूल्स में, पाउडर्स में, ऑइंटमेंट्स में या टैबलेट्स? तो हम तो टैबलेट्स पढ़ रहे हैं, है ना, ऑप्शन डी हो जाएगा। Next slugging is related to, तो स्लगिंग सभी तो आपने देखा स्लगिंग, ड्राई ग्रैनुलेशन, है ना, तो ड्राई वेट ग्रैनुलेशन, मिक्सिंग या फिलिंग ऑफ डाई, तो ड्राई ग्रैनुलेशन ही स्लगिंग होता है। नेक्स्ट है which is not a type of tablet, tablet का टाइप नहीं है। ट्रोचेस एंड लोजेंजेस होता है, हमने देखा था जो टैबलेट जो है ओरल कैविटी में ही यूज़ करी जाती है, उसमें हमने troches and lozenges, buccal tablet, sublingual tablets, है ना, ये सारे देखी थी। डेंटल कोन्स देखी थी, इफरवेसेंट टैबलेट्स भी होती हैं हमारी, पैशरीज नहीं होती, टैबलेट ट्राइचुरेट्स भी होती है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा प्रेशरीज। ओके, नेक्स्ट है tablet that is used in oral cavity, जो ओरल कैविटी में यूज़ करते हैं, तो हमारी डेंटल कोन्स थी, बिल्कुल थी। आ, तो अच्छा कौन सी ओरल कैविटी में यूज़ करते हैं? Dental cones, buccal, sublingual, troches, lozenges, है ना, ये सब थे। तो आपका जो है ऑप्शन ए हो जाएगा, डेंटल कोन्स हो जाएगा। बाकी फिल्म कोटिंग टैबलेट्स है, शुगर कोटिंग टैबलेट्स है, एफरवेसेंट टैबलेट्स है। तो हमारा जो ओरल कैविटी में डेंटल कोन्स मैंने आपको बताया था, टूथ के एक्सट्रैक्शन के बाद जो कैविटी बन जाती है उसमें भी एक टैबलेट, जैसे टैबलेट रख देते हैं ताकि वहाँ पर बैक्टीरिया की ग्रोथ वगैरह इन्फेक्शन ना हो, है ना, तो वो डेंटल कोन्स होते हैं। नेक्स्ट है soft readily soluble tablet which are used for preparing solution to be injected. ऐसी टैबलेट्स जो सॉफ्ट होती हैं, बहुत ही आसानी से सोल्यूबल हो जाती हैं और उनको यूज़ किया जाता है preparing solutions to be injected.
सॉल्यूशन बना के उनको इंजेक्ट किया जाता है, पेरेंटरली दिया जाता है। Dispensing tablet, hypodermic tablets, enteric coated tablets या बक्कल टैबलेट्स टैबलेट्स। तो ये आपकी हाइपोडर्मिक टैबलेट्स होती है। ओके, कौन सी होती है? हाइपोडर्मिक टैबलेट्स को सॉल्यूशन की फॉर्म में इंजेक्ट किया जाता है। ये टैबलेट्स कंप्रेस टैबलेट्स होती हैं which are composed of one or more drug with readily water soluble ingredient. These tablets are dissolved in sterile water और water for injection and administered by parenteral route. Okay, example for sterile tablet कौन सी होती है? Sterile tablet, chewable tablet, hypodermic tablet, enteric tablet या बक्कल। अब जो आप इंजेक्ट कर रहे हो सोल्यूशन की फॉर्म में तो वही तो स्टीराइल होगी, है ना, तो आपकी हाइपोडर्मिक टैबलेट हो जाएगी स्टीराइल टैबलेट। ओके, नेक्स्ट है sustain release tablet is design to. तो सस्टेन रिलीज टैबलेट्स जो होते हैं उनके बारे में है, release the medicament slowly, disintegrate slowly in gastrointestinal tract, produce toxic effect या नन। तो सस्टेन रिलीज टैबलेट जो होती है वो अपना मेडिकामेंट जो है स्लोली रिलीज करेगी, धीरे धीरे रिलीज करेगी। ओके, नेक्स्ट है tablet that are placed on the skin. Tablet जो स्किन के नीचे रखी जाती हैं, टैबलेट जिन्हें प्लेस करेंगे under the skin. Enteric coated tablets, film coated tablets, implants, sublingual. तो ये आपके इम्प्लांट्स होते हैं। Tablet that are placed under the skin are known as implants. Okay, next question, which among the following tablet is use in oral cavity में यूज करेंगे। मैंने आपको बताई कौन कौन सी बताई, ट्रॉचिस, लोजेंजिस, बक्कल या सबलिंगुअल टैबलेट्स थी, है ना। तो आपके इसमें ऑप्शन में हाइपोडर्मिक टैबलेट्स तो सॉल्यूशन की फॉर्म में जो है इंजेक्ट की जाती हैं, तो आपकी ओरल कैविटी में ये ऑप्शन बी हो जाएगा। ट्रॉचिस, लोजेंजिस, डेंटल कोन्स हमने देखे थे ये सारे, है ना, सबलिंगुअल, बक्कल टैबलेट्स। ओके, तो बाकी आपका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा ट्रॉचिस, है ना, ये हमने देख लिया। नेक्स्ट है टैबलेट ट्राइचुरेट्स क्या होते हैं? एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स होती हैं, फिल्म कोटेड होती हैं, मोल्डेड टैबलेट है या शुगर कोटेड टैबलेट है। टैबलेट ट्राइचुरेट्स क्या होते हैं? मोल्डेड टैबलेट्स होती है। क्या होते हैं? मोल्डेड टैबलेट्स होती हैं। These are small tablets, usually ये सिलेंड्रिकल होती है, मोल्डेड होती है, कंप्रेस्ड होती है and contain a potent medicament with a diluent. Okay, next tablet that after oral administration release the drug at desired time for prolonged effect. ऐसी टैबलेट कह रहे ओरल एडमिनिस्ट्रेशन के बाद में मेडिकामेंट को जो है ड्रग को रिलीज करेगी डिजायर्ड टाइम में प्रोलॉन्ग इफेक्ट के लिए, लंबे टाइम तक उसका इफेक्ट रहेगा। मल्टी कंप्रेस्ड टैबलेट होगी, मल्टी लेयर होगी, एंटेरिक कोटेड होगी या सस्टेन एक्शन। तो सस्टेन एक्शन होगी ना, जिसका एक्शन सस्टेन रहेगा, लंबे टाइम तक रहेगा, है ना, प्रोलॉन्ग इफेक्ट देगी, ऑप्शन डी।
Next effervescent tablet along with the active medicament. तो इफरवेसेंट टैबलेट में मैंने आपको बताया सोडियम बाइकार्बोनेट बताया, सिट्रिक एसिड बताया, टार्ट्रिक एसिड, ये तीनों प्रेजेंट होते हैं। एक्टिव मेडिकामेंट के साथ में ये तीनों चीज़ें भी प्रेजेंट हैं हमारे इफरवेसेंट टैबलेट्स में, ऑप्शन डी हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है lozenges are the type of dosage form. तो लोजेंजेस मैंने आपको बताया टैबलेट जो ओरल कैविटी में ही यूज़ करी जाती है, उसमें हमारे लोजेंजेस ट्रॉचेस आए थे, है ना। तो क्या है ये, solid dosage form, semi solid, injectable या नन। तो सॉलिड डोजेस फॉर्म में हमारा आता है lozenges. Okay, next lozenges tablet are intended for. तो ये जो है ये माउथ में ही स्लोली डिजोल्व होती है, है ना। तो देखिए slow dissolution in the mouth, for dissolution in stomach या इंटेस्टाइन या नन। तो ये क्या होती है, इनका स्लो डिसोल्यूशन होता है माउथ में, है ना। ये नो टू डिसइंट, इनका डिसइंटीग्रेशन नहीं होता, इनका स्लो डिसोल्यूशन होता है माउथ में। ये लोजेंजेस होते हैं, है ना, जो सोर थ्रोट को ट्रीट करने के लिए यूज़ करते हैं, इनको कफ ड्रॉप्स भी कहा जाता है। नेक्स्ट है effervescent granules contain a mixture of citric acid, tartaric acid and कौन सा बताया था, सोडियम, सारे ही सोडियम है, क्लोराइड, सल्फेट, हाइड्रोक्साइड या बाइकार्बोनेट। तो सोडियम बाइकार्बोनेट था, है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। ओके, इस टाइप से क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। नेक्स्ट चिल्सोनेटर इज यूज्ड एज, तो चिल्सोनेटर क्या है, tablet coating, capsule filling machine, tablet granulator या नन। तो चिल्सोनेटर क्या होता है, टैबलेट ग्रैनुलेटर होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। ओके, तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, तो बाकी के क्वेश्चंस जो है नेक्स्ट वीडियो में हम कवर कर लेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है as per Indian pharmacopoeia tablet should not be, है ना। तो आईपी के अकॉर्डिंग जो है टैबलेट मतलब इसमें शेप दी हुई है तो कैसी नहीं होनी चाहिए। तो राउंड शेप दिया है, फ्लैट स्फेरिकल है, बाइकॉन्वेक्स स्फेरिकल स्टार। तो देखिए राउंड फ्लैट बाइकॉन्वेक्स होती है, स्टार शेप की होती है कि कोई टैबलेट, है ना, नहीं होती, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है hardness range of tablet is usually. तो हार्डनेस रेंज मैंने आपको बताई थी फोर टू फाइव, और यूनिट क्या बताई थी, किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर बताई थी, है ना। तो ऑप्शन देखो वन टू टू तो नहीं हो सकता, पॉइंट फाइव टू वन भी नहीं हो सकता, तो इसका आंसर ऑप्शन थ्री हो जाएगा, थ्री टू सेवन। ओके, क्योंकि इस हमारी इस वाली रेंज के नियर अबाउट ये नियर अबाउट जो यही ऑप्शन है। वैसे आपने ध्यान रखना फोर टू फाइव। ओके, जैसे ordinary tablet will have a hardness, तो वही है फोर टू फाइव होती है ना। तो आपका देखिए इसमें two kilogram per square centimetre, four, one या फाइव, तो देखिए इसमें है इसका आंसर ऑप्शन डी हम कर देंगे five kilogram per square centimetre. Next retardant material that form a hydrophilic matrix in the formulation of matrix tablet is HPMC hydroxy propyl methyl cellulose, CAP cellulose acetate phthalate, polyethylene या carnauba wax. Okay, तो कह रहे retardant material that form hydrophilic matrix, hydrophilic matrix form करेगा मैट्रिक्स टैबलेट की फॉर्मुलेशन में, तो ये एच पी एम सी हो जाएगा, हाइड्रोक्सी प्रोपाइल मिथाइल सेलुलोज। जैसे if the average weight of tablet जो है वो 300 सौ एम जी है, देन अलाउड वेट वेरिएशन कितना होगा? 10% होगा, 7.5% होगा, 5% या 1, है ना। तो टू फोर्टी से अबव हमने बताया था कितना देखा था, 5% था, है ना। तो आपका 300 सौ एम जी के लिए पूछा तो ऑप्शन सी हो जाएगा 5%। ओके, नहीं तो choose the correct excipient for enhancing solubility in tablet manufacture. Tablet की मैन्युफैक्चरिंग में सॉल्युबिलिटी को एनहेंस करने के लिए कौन सा एक्सीपिएंट यूज करेंगे? सॉल्युबिलिटी एनहेंसर जो सॉल्युबिलिटी को एनहेंस करेगा। PEG polyethylene glycol, MCC micro crystalline cellulose जिसे हमने एविसल भी कहा था, है ना। टैल्क है या लैक्टोज है? लैक्टोज तो आपका मोस्ट कॉमनली यूज्ड डाइल्यूएंट है। सॉल्युबिलिटी को एनहेंस करने के लिए एमसीसी यूज करेंगे, माइक्रो क्रिस्टलाइन सेलुलोज। ओके, तो ये ना इसके बहुत सारे काम होते हैं एमसीसी के, डाइल्यूएंट भी है, डिसइंटीग्रेंट भी है ये हमारा, तो ये बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म करता है, सॉल्युबिलिटी को भी एनहेंस करेगा। ओके, नेक्स्ट है sweetening agent commonly used in chewable tablet. तो च्यूएबल टैबलेट्स जो होती है च्यू करके फिर स्वेलो करना होता है इनको, इनमें स्वीटनिंग एजेंट कौन सा ऐड करते हैं? देखिए च्यूएबल टैबलेट में ना आपका मैनिटोल होता है, तो मैनिटोल आपका डाइल्यूएंट भी इसी में होगा और आपका एज ए स्वीटनिंग एजेंट भी वर्क करेगा मैनिटोल। ओके, तो देखिए मैनिटोल, सुक्रोज, हनी या सैकरिन, तो ध्यान रखना मैनिटोल होगा इसके, इसका answer. Okay, next question example of a sweetening agent. तो स्वीटनिंग एजेंट कौन सा है? क्लोरोफॉर्म, सोर्बिटोल, पेपरमेंट वाटर या क्लोव ऑयल। तो इसमें से आपका सोर्बिटोल हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट है coating given for the tablet to dissolve in the intestine but not in the stomach. ऐसी कोटिंग टैबलेट को प्रोवाइड करते हैं जिससे टैबलेट जो होती है इंटेस्टाइन में जाके डिजोल्व होगी, अपना मेडिकामेंट जो है इंटेस्टाइन में जाके रिलीज करेगी, स्टमक में रिलीज नहीं करेगी। तो ऐसी कोटिंग को क्या कहते हो? एंटेरिक कोटिंग कहोगे, शुगर कोटिंग, पर्ल या सिल्वर कोटिंग। तो ये हमारी एंटेरिक कोटिंग होती है जिसमें टैबलेट जो है स्टमक में अपना मेडिकामेंट ना रिलीज करके इंटेस्टाइन में जाके मेडिकामेंट रिलीज करती है, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए बहुत इंपॉर्टेंट है, एंटेरिक कोटिंग के ऊपर क्वेश्चन बनता ही बनता है, किसी भी तरीके से घुमा फिरा के पूछ ले, मतलब कि लैंग्वेज चेंज कर दे बन, बनता है भाई। मेन बात हमें याद रखने की भाई जो अपना इसमें टैबलेट है वो मेडिकामेंट को जाके इंटेस्टाइन में जाके रिलीज करेगी, है ना। और इसके एक पॉलीमर याद कर लेना, वो भी पूछते हैं, सेलुलोज एस्टेट थैलेट, मैंने जिस भी पॉलीमर में आपका थैलेट आ जाएगा ना वो एंटेरिक पॉलीमर होगा। Clear. Next question, enteric coated tablet are meant for disintegration in. तो एंटेरिक कोटेड टैबलेट अभी बताया कहाँ पर डिसइंटीग्रेट होगी, अपना मेडिकामेंट को कहाँ पर रिलीज करेगी, स्टमक, माउथ, इंटेस्टाइन या नन। तो इंटेस्टाइन में, है ना, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है diclofenac tablet coated with cellulose acetate phthalate.
है ना, has been administered to a patient, where do you expect the drug to be released? अब देखिए इस टाइप से क्वेश्चन पूछ लिया, इसी टाइप से क्वेश्चन के लैंग्वेज चेंज करें, बट कंसेप्ट तो वही है आपका कि भाई एंटेरिक कोटेड टैबलेट स्टमक में डिसइंटीग्रेट ना होके इंटेस्टाइन में डिसइंटीग्रेट होती है, वहां पर अपना मेडिकामेंट रिलीज करती है, है ना, और पॉलीमर आपको पता ही है। तो इसमें देखिए आपको आ, ये टैबलेट दे रखी है डिक्लोफिनेक की, इसको कोट किया गया है सेलुलोज एसीटेट थैलेट से, जो कि आपका एंटेरिक पॉलीमर होता है। तो ये जो डिक्लोफिनेक की टैबलेट कैसी है, एंटेरिक कोटेड टैबलेट है। अब बताओ ये कहाँ पर रिलीज करेगी ड्रग को, बता दो, stomach, oral cavity, small intestine या लीवर। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में ऑब्वियसली है ना, तो इस टाइप से क्वेश्चंस की लैंग्वेज चेंज करी जाती है। नेक्स्ट है dash tablets are insoluble in acidic medium. Insoluble है एसिडिक मीडियम में बट सोल्यूबल है अल्कलाइन मीडियम में। वही बात है, स्टमक में डिसोल्व ना होके, स्टमक में डिसइंटीग्रेट ना होके वो स्मॉल इंटेस्टाइन में मेडिकामेंट रिलीज कर रही है। वही बात है कि भाई एसिडिक मीडियम में इनसॉल्यूबल है, अल्कलाइन मीडियम में सोल्यूबल है। वही कौन सी, enteric coating, silver coating, gelatin coating या शुगर, कौन सी हमारी एंटेरिक कोटिंग है। देख लीजिए कितने एग्जाम में क्वेश्चन बना है, अभी तो और भी क्वेश्चन है इसके, बहुत सारे क्वेश्चन हैं। Enteric coated tablet are design to release medicament in, कहाँ रिलीज करती है, वही small intestine, option C. Next है which of the following is use to prepare enteric coating को प्रिपेयर करने के लिए एंटेरिक कोटिंग पॉलीमर मैंने कौन से बताया जिसमें आपको थैलेट दिख जाए, पॉलीथिलीन ग्लाइकोल 400, स्टार्च, शुगर या C A P, cellulose acetate phthalate है ना, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है एंटेरिक कोटिंग इज डन, कह रहे हैं एंटेरिक कोटिंग कब करते हो, जब active ingredient is unstable, acid में अनस्टेबल हो, active ingredient is unstable base, active ingredient cause irritation in the intestine, intestine में इरिटेशन नहीं करता इसमें, अगर करेगा तो वो एंटेरिक कोटिंग तो कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि इंटेस्टाइन में जाके ही टैबलेट डिजोल्व होती है इसमें तो, है ना, मतलब कि मेडिकामेंट रिलीज करती है। तो ये इरिटेशन जो है स्टमक में कोज कराता है ना, जब है ना यहाँ स्टमक होता तो सही होता, तो ये गलत है, ये गलत है, तो ये अनस्टेबल होती है ना एसिड्स में, तो करते हैं, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, है ना। ये भी उसी के ऊपर क्वेश्चन है। जैसे एंटेरिक कोटेड टैबलेट क्या फिर से क्वेश्चन है, do not dissolve in intestine, बिल्कुल गलत, इंटेस्टाइन में डिजोल्व होती है, rapidly get absorbed, break down stomach में नहीं होती, इंटेस्टाइन में होती है, डिसइंटीग्रेट होती है इंटेस्टाइन में, ऑप्शन डी हो जाएगा। Clear. Next, which coating is applied to the tablet which are required to pass the stomach as such. Stomach के स्टमक से एज सच पास हो जाएंगी बट रेडिली डिसइंटीग्रेट होती है इंटेस्टाइन में, तो कौन सी कोटिंग जो है अप्लाई करो कर रहे हो टैबलेट को इसमें, एंटेरिक कोटिंग है, माइक्रो एनकैप्सुलेशन है, शुगर कोटिंग है, फिल्म कोटिंग, तो वही हमारी है। एंटेरिक कोटिंग की बात हो रही है, स्टमक से एज इट इज पास हो जाएगी, इंटेस्टाइन में जाके डिसइंटीग्रेट होगी।
नेक्स्ट है which one is not the purpose of enteric coating का पर्पस क्या नहीं है? To increase bioavailability of drug, to prevent drug degradation in stomach, तो स्टमक के ड्रग, स्टमक में ड्रग का डिग्रेडेशन को प्रिवेंट करें, to prevent gastric irritation caused by the drug, ये भी सही है भाई, गैस्ट्रिक इरिटेशन जो ड्रग कोज करेगी तो वो ना करे, है ना। Local action in the intestine, local action of drug intestine में जब लोकल एक्शन रिक्वायर्ड होता है तो करते हैं, सही है। लेकिन ये ना टू इंक्रीज बायो अवेलेबिलिटी जो है इसे इंक्रीज करना कोई पर्पस नहीं होता, है ना, ऑप्शन ए हो जाएगा। Okay, next test measuring the rate and extent of solution formation from a given dosage form. कोई भी डोजेस फॉर्म है वो सॉल्यूशन में कन्वर्ट हो रही है ना, मतलब कि वो डिजोल्व हो रही है, है ना। तो कह रहे test measuring the rate and extent, किस रेट पे वो डिजोल्व हो रही है, किस एक्सटेंट में वो डिजोल्व हो रही है, सॉल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है ना। तो कौन सा टेस्ट है जो इसको मेजर करेगा, टैबलेट को सॉल्यूशन फॉर्म में जाती है वो, मतलब सॉल्यूशन बन जाता है टैबलेट से, तो किस कितने टाइम में किस रेट से ये हो रहा है, तो इसके लिए कौन सा टेस्ट है, डिसइंटीग्रेशन टेस्ट है, डिसोल्यूशन, बायोअवेलेबिलिटी, कंटेंट यूनिफॉर्मिटी। तो डिसोल्यूशन टेस्ट होता है, सॉल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है टैबलेट, है ना। नहीं तो the disintegration of tablet within its prescribed time is due to the presence of, tablet का जो डिसइंटीग्रेशन होता है, टैबलेट जो है स्मॉलर पार्टिकल्स में टूटती है ना, वो एक प्रिस्क्राइब टाइम होता है। जैसे आप पढ़ते हो शुगर कोटेड टैबलेट का डिसइंटीग्रेशन टाइम जो है सिक्सटी मिनट होता है, फिल्म कोटेड का थर्टी मिनट्स है ना, तो एक प्रिस्क्राइब टाइम होता है उसमें डिसइंटीग्रेट होती है। तो किसकी वजह से होता है, तो डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स होते हैं, है ना, टैबलेट में डले हुए होते हैं, क्योंकि हमने पढ़े थे एक्सीपिएंट्स जो ऐड करते हैं हम लोग, तो डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स होते हैं, तो उनकी वजह से ही डिसइंटीग्रेशन होता है टैबलेट का। तो टैल्क है, अकेशिया है, डाइलुएंट है, स्टार्च है, तो डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट में हमारा ऑप्शन डी आ जाएगा, स्टार्च आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है disintegration test is not applicable on. तो डिसइंटीग्रेशन टेस्ट जो है नहीं होता, किस पे एप्लीकेबल नहीं होता, टैबलेट पे, कैप्सूल पे, सॉल्यूशंस पे या पिल्स पे। तो टैबलेट, कैप्सूल, पिल्स के लिए होता है, सॉल्यूशन के लिए नहीं होता है ना। अब सॉल्यूशंस तो क्या डिसइंटीग्रेट होगा, है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है ब्रेक की break down of tablet into smaller particles और ग्रैन्यूल्स। देखिए टैबलेट जो है वो टैबलेट का ब्रेक डाउन हो रहा है, टैबलेट जो आपकी टैबलेट थी इसका ब्रेक डाउन हो गया स्मॉलर स्मॉलर छोटे छोटे पार्टिकल्स या ग्रैन्यूल्स में टैबलेट ब्रेक हो गई आपकी, है ना। तो इसे क्या कहोगे, डिसइंटीग्रेशन, क्रशिंग, डिसोल्यूशन या granulation. This is known as disintegration. Okay, next dissolution test for tablet is performed for assuring. तो डिसोल्यूशन टेस्ट किया जाता है टैबलेट्स का, और किसको एश्योर करने के लिए करते हैं, बायो अवेलेबिलिटी को, स्टेबिलिटी, कंटेंट यूनिफॉर्मिटी, डिसइंटीग्रेशन। तो ये किया जाता है टू इंश्योर um, जो आपका है बायो अवेलेबिलिटी को एश्योर करने के लिए। नेक्स्ट है instrument use to measure the hardness of tablet. Tablet की हार्डनेस को मेजर करने के लिए मैंने आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टेस्टर्स बताए थे। कौन कौन से बताए थे, मोनसेंटो बताया था क्या, बिल्कुल बताया था, स्ट्रॉन्ग कोप भी था, फाइजर भी था।
Monsanto tester, Monsanto hardness tester, strong Cobb hardness tester, Pfizer hardness tester और एक हैबरलिन आई थिंक और था, है ना। ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। ओके, नेक्स्ट है मोनसेंटो हार्डनेस टेस्टर, बिल्कुल सही, जो हार्डनेस को टेस्ट करने के लिए यूज करते हैं। इसके बारे में पूछा is based on the following mechanism, कौन से मैकेनिज्म पे बेस्ड है? बेंडिंग और flexure strength and diametrical compression, कह रहे बेंडिंग और flexure strength, diametrical compression and none, तो इसमें डायमेट्रिकल कंप्रेशन होता है। Okay, next tablets are tested for, tablets को टेस्ट किया जाता है किसके लिए? पायरोजेंस के लिए, अल्कैलिनिटी के लिए, टोटल सॉलिड्स या हार्डनेस। तो किसके लिए करते हो? हार्डनेस के लिए कर, करी जाती है ना टैबलेट्स को टेस्ट, हार्डनेस टेस्टर मैंने बताया। Next Monsanto apparatus is used for testing of dash of tablet. तो मोनसेंटो हार्डनेस टेस्टर जो है किसके लिए, टैबलेट की किसको जो है टेस्ट करता है? बिल्कुल simple, hardness, dissolution, friability and uniformity, किसको? आपके हार्डनेस को टेस्ट करता है। Okay, next mechanical strength of a tablet is checked by, तो मैकेनिकल स्ट्रेंथ जो टैबलेट की स्ट्रेंथ को चेक करोगे किससे? वही आपके क्या, hardness tester, disintegrator, friability tester या नन। तो आपके हार्डनेस टेस्टर होते हैं, है ना, ऑप्शन ए जो क्या करेंगे, मैकेनिकल स्ट्रेंथ है टैबलेट की वो चेक करेंगे हमारे hardness tester. Okay, next question, which is absent in chewable tablets. तो च्यूएबल टैबलेट्स आपको जो च्यू करके फिर उसको स्वेलो करना होता है, जैसे आपके एंटासिड्स की टैबलेट्स होती है, तो इनमें क्या एब्सेंट है? तो इनमें ना डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट्स एब्सेंट होते हैं। तो binder, flavouring agent, sweetening agent, disintegrant, disintegrant नहीं होते इसमें च्यूएबल टैबलेट्स में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, dissolution rate of drug from tablet may be increased by. तो ड्रग का जो डिसोल्यूशन रेट है उसको आपने इंक्रीज करना है, तो उसके लिए क्या करोगे? इंक्रीज करोगे कंप्रेशन स्ट्रेस ड्यूरिंग टैबलेटिंग के दौरान जो कंप्रेशन स्ट्रेस को इंक्रीज करके, increasing the concentration of lubricant, अगर लुब्रिकेंट की कंसंट्रेशन को बढ़ा दोगे तो डिसोल्यूशन रेट तो चेंज इंक्रीज होगा नहीं, बल्कि डिक्रीज ही हो जाएगा। Increase the concentration of disintegrant, तो डिसइंटीग्रेटिंग एजेंट की कंसंट्रेशन को बढ़ाने से आपका डिसोल्यूशन रेट भी इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि डिसइंटीग्रेशन भी इंक्रीज होगा तो डिसोल्यूशन भी इंक्रीज होगा। फिल्म कोटिंग, अगर कोटिंग कर दोगे, कोई भी कोटिंग जब प्रोवाइड करेंगे तो कोटिंग पहले तो कोटिंग डिसोल्व होगी फिर टैबलेट का नंबर आएगा, तो इससे तो डिसोल्यूशन रेट इंक्रीज नहीं होगा, उल्टा डिक्रीज ही होगा, है ना। तो आप इंक्रीज और जो है किससे जो है इंक्रीज कर सकते हो, ये increasing the concentration of disintegrant. Okay, option three हो जाएगा। नेक्स्ट है for the evaluation of tablet, tablet की इवैल्यूएशन के लिए a test used to measure the amount of time, कितना टाइम लगता है required for the drug substance in tablet to go into solution. Tablet जो है उसको सोल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट होने में कितना टाइम रिक्वायर्ड होता है, है ना। तो इसको इवैल्यूएट करने के लिए एक टेस्ट है, वो टेस्ट बताइए, है ना, और अंडर स्पेसिफाइड कंडीशन। तो वही है टैबलेट जो है डिजोल्व हो रही है, सोल्यूशन फॉर्म में जा रही है, है ना। तो वही आपका डिसोल्यूशन टेस्ट अभी पहले भी पूछा होता है, इस टाइप से क्वेश्चन देखिए घुमा फिरा के रिपीट होते हैं। डिसोल्यूशन वही फ्राइबिलिटी, डिसइंटीग्रेशन है, वेट वेरिएशन, तो ऑप्शन ए हो गया डिसोल्यूशन टेस्ट। ओके, नेक्स्ट है durability of a tablet to combined effect of shock and abrasion is evaluated by using hardness tester, disintegration test apparatus, friabilator या स्क्रू गॉज। ओके, तो है durability of a tablet to combined effect of shock and abrasion, तो इसको इवेलुएट करने के लिए हमारा फ्राइबिलेटर होता है, जो रोचे फ्राइबिलेटर होता है। ओके, ऑप्शन क्या हो जाएगा, C. Next, dissolution rate of a drug from tablet में भी इंक्रीज बाय। अब फिर से आपने डिसोल्यूशन रेट को इंक्रीज करना है, वैसा ही क्वेश्चन अभी हमने देखा था, तो हमने डिसोल्यूशन रेट को इंक्रीज करेंगे तो देखिए क्या करेंगे, इंक्रीज कर देंगे कंसंट्रेशन ऑफ डिसइंटीग्रेंट, तो वैसे तो ये सही है, और ऑप्शन पढ़िए, इंक्रीज करेंगे कंसंट्रेशन, देखिए वही क्वेश्चन है ये ना, तो ये रिपीट हो रखा है इस टाइप से। कह रहे लुब्रिकेंट की कंसंट्रेशन को इंक्रीज करोगे तो डिसइंटीग्रेशन जो है डिसोल्यूशन इंक्रीज नहीं होगा। देखिए फिल्म कोटिंग करोगे टैबलेट की थाइल सेलुलोज के साथ में तो भी डिसोल्यूशन इंक्रीज नहीं होगा। Increase the compression pressure during tableting, वही क्वेश्चन है, बस ऑप्शन ऊपर नीचे कर रखे, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है in dissolution experiment which one of the following coated basket is preferred when acid medium is used. तो मैंने आपको बताया था डिसोल्यूशन एक्सपेरिमेंट में अगर जो है आपने एसिड मीडियम यूज करना है तो कोटिंग किसकी करेंगे, गोल्ड की, गोल्ड कोटेड बास्केट जो है वो यूज करेंगे, है ना, ऑप्शन बी हो जाएगा गोल्ड। नेक्स्ट है which test is performed to assess the ability of a tablet to withstand abrasion in packaging, handling and transportation, है ना। तो वही एब्रेजन के लिए कौन सा टेस्ट किया जाएगा आपका, हार्डनेस, फ्राइबिलिटी, डिसइंटीग्रेशन या डिसोल्यूशन, तो आपका फ्राइबिलिटी ही होगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है aperture size of stainless steel mesh in the disintegration test apparatus में जो स्टेनलेस स्टील का मैश जो होता है उसका अपर्चर साइज पूछा, इतना डीप में क्वेश्चन पूछा हुआ है, देखिए हिमाचल के एग्जाम में आया हुआ है। ओके, तो देख लीजिए ऑप्शन आपके, तो ये हो जाएगा टू, देखिए two plus minus point two M M होता है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है temperature range for dissolution test as per I P. तो मैंने आपको बताई थी डिसोल्यूशन जो है, जब मैंने हमने देखा था इवेल्युएशन में डिसोल्यूशन टेस्ट, हमने हमने उसमें टेम्परेचर रेंज देखी थी कितनी, थर्टी सेवन तो सभी में दिया है, प्लस माइनस कितना था, पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस, है ना। नेक्स्ट है फ्राइबिलिटी टेस्ट अपरेटस, तो रोचे फ्राइबिलिटर पड़ा था तो वो रन कर रहा था कितने आरपीएम पे, ट्वेंटी फाइव, टेन, फिफ्टी या हंड्रेड, तो ट्वेंटी फाइव आरपीएम पे रन करता है, है ना, रिवोल्यूशन पर मिनट, तो चार मिनट के लिए, है ना, एक मिनट में ट्वेंटी फाइव रिवोल्यूशन, तो चार मिनट में हंड्रेड रिवोल्यूशन के लिए उसको रन किया जाता है ना, और छः इंच की हाइट से टैबलेट को ड्रॉप हमने देखा था ड्रॉप करते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा। Next quickest way of revealing capping and lamination problem in tablet, तो इसका क्विकेस्ट वे क्या है इसको रिवील करने का कैपिंग एंड लैमिनेशन को? Friability test, hardness, weight variation, disintegration. This is friability test. Okay, next है unless otherwise stated in the individual monograph of the pharmacopoeia, in the disintegration test for enteric coated tablets first the dissolution is carried out in, है ना। तो पहले डिसोल्यूशन करते हैं किसमें? ऑप्शन देखिए पॉइंट वन एम मोलर दिया है, H C L, phosphate buffer, water या point one molar H two S O four. Option A हो जाएगा point one molar H C L use करेंगे। ओके, नेक्स्ट है weight variation in tablet processing is caused by all of the following except. तो कह रहे हैं टैबलेट की प्रोसेसिंग में जो वेट वेरिएशन होता है वो इनमें से सभी की वजह से होता है, एक को छोड़ के। Non uniform granule size distribution, तो इससे हो जाएगा weight variation. Poor flow of granule से भी होगा, प्रेजेंस ऑफ एक्सेसिव फाइन से भी होगा, किससे नहीं होगा? High speed of turret. Okay, option C हो जाएगा। नेक्स्ट है which one of the following is commonly used bulking agent in the formulation of freeze dried low dose drug product. Okay, तो freeze dried low dose drug products जो है इनकी फॉर्मुलेशन में कौन सा बल्किंग एजेंट जो है यूज़ करेंगे? सोडियम क्लोराइड है, मैनिटोल है, स्टार्च है आ, या H P M C hydroxy propyl methyl cellulose, है ना। तो freeze dried low dose drug product के लिए हमारा मैनिटोल यूज होगा, है ना। ऑप्शन बी हो जाएगा mannitol. Next question, which filler can not be used for the preparation of tablet फिर amine containing basic drug to avoid discolouration of the tablet. देखिए कह रहे कौन सा फिलर, फिलर जो है कि फिलर किसे कहा था हमने? डाइलुएंट को, है ना। डाइलुएंट्स जो होते हैं, डाइलुएंट्स को ही हम फिलर्स कहते हैं। तो कौन सा डाइलुएंट जो है यूज नहीं करेंगे किसके लिए? Preparation of tablet for amine containing basic drug, है ना। तो अमीन कंटेनिंग ड्रग्स जो होती है उनमें ये डाइलुएंट यूज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि ये एक रिएक्शन करा देता है, मिलियार्ड रिएक्शन बोलते हैं उसको, मिलियार्ड रिएक्शन, जिसमें टैबलेट्स का डिस्कलरेशन हो जाता है। कौन से डाइलुएंट की बात हो रही है बताओ? Dicalcium phosphate, microcrystalline cellulose, starch, lactose. तो ये आपका लैक्टोज होता है, है ना। तो लैक्टोज जो है इसको यूज़ करेंगे अमीन कंटेनिंग बेसिक ड्रग के साथ में, है ना। जब अमीन कंटेनिंग बेसिक ड्रग को आप आ, बना रहे हो मतलब, तो उसमें डाइलुएंट जो आपने लैक्टोज ऐड कर दिया, ओके, तो उसमें जो है मिलियार्ड रिएक्शन हो जाता है, है ना। वैसे लैक्टोज जो है मोस्ट कॉमनली यूज डाइलुएंट में आपका लैक्टोज आता है, बट लेकिन अमीन अमीन वाली जो ड्रग है वो आप प्रिपेयर कर रहे हो तो उसमें लैक्टोज जो है एक प्रॉब्लम क्रिएट करा देगा मिलियार्ड रिएक्शन, जिससे कि टेबलेट्स का डिस्कलरेशन हो जाएगा। ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, Maillard reaction.
नेक्स्ट है film coated tablet is coated with, तो फिल्म कोटिंग के लिए मैंने आपको पॉलीमर बताया था कौन सा, hydroxy propyl methyl cellulose, cellulose, cellulose acetate phthalate तो एंटेरिक होता है, है ना, या नन, तो क्या हो जाएगा H P M C, option A. Next dash contain alkali bicarbonate, citric acid and tartaric acid with active medicament के साथ में। देखिए ये कौन सी टाइप की टैबलेट्स है, मैंने आपको बताया था कि भाई आ, मतलब कि अल्कली जैसे कि sodium bicarbonate, citric acid and tartaric acid active medicament के साथ साथ में ये सब प्रेजेंट होते हैं। किसमें बताया था, सबलिंगुअल टैबलेट्स, लोजेंजिस, एफरवेसेंट, च्यूएबल, क्या हो जाएगा, एफरवेसेंट टैबलेट्स। नेक्स्ट इसके बारे में लिखा हुआ है effervescent tablets which are designed to dissolve in water and release carbon dioxide. The carbon dioxide is generated by a reaction of a compound containing bicarbonate जो है उसकी रिएक्शन होती है जैसे सोडियम बाइकार्बोनेट या मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट की विद एन एसिड, जो इसमें एसिड यूज़ करें सिट्रिक एसिड टाइट्रिक एसिड के साथ में, और सी ओ टू जनरेट होती है। Okay, both compound are present in tablet in powder form and start reacting as soon as dissolve होते हैं वाटर में, इनको जब वाटर में डिसॉल्व करते हैं ओके तो सी ओ टू इसमें जनरेट होती है। नेक्स्ट है saccharin is dash time sweeter than sucrose. तो हमने जो है आर्टिफिशियल जो है स्वीटनिंग, जो सिंथेटिक स्वीटनर देखे थे उसमें सैकरीन देखा था। सैकरीन जो होता है 500 टाइम स्वीट होता है सुक्रोज से, 500 टाइम स्वीटर देन सुक्रोज होता है, और इसका बिटर आफ्टर टेस्ट होता है। क्या होता है, बिटर आफ्टर टेस्ट, कार्सिनोजेनिक होता है, म्यूटाजेनिक होता है सकरीन। ओके, तो लगाओ आंसर ऑप्शन सी। नेक्स्ट है saccharin is sweeter than sucrose, फिर से पूछ लिया, फिर से दूसरे एग्जाम में आ गया, ऑप्शन सी 500 टाइम्स हो जाएगा, है ना, तो मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट है one of the following is uses enteric coated polymer, मैंने आपको क्या बताया था, सी ए पी थैलेट वाले याद रखना, सेलोज एस्टेट थैलेट हो जाएगा, बाकी H P M C methyl cellulose polyvinyl alcohol दिया, answer is option A. Next है shellac is use for the purpose of coating of tablet. तो शिलैक का क्या पर्पस है यूज़ करने का टैबलेट्स की कोटिंग में, पॉलिशिंग एजेंट है, तो पॉलिशिंग एजेंट जो होता है उसमें तो हमारे बीज वैक्स यूज़ होते हैं, है ना। पॉलिशिंग जो पॉलिशिंग क्या करते हैं, क्यों करते हैं पॉलिशिंग, टैबलेट की एलिगेंस, मतलब कि एलिगेंस को इम्प्रूव करने के लिए टैबलेट ताकि शाइन करने लग जाए, है ना। Enteric coated agent, film coating agent, sub coating agent for sugar coating के लिए। शुगर कोटिंग में जो सब कोटिंग करते हैं ना उसमें तो आपका अकेशिया और जेलेटिन यूज़ होता है, क्योंकि उसमें टैबलेट का जो बल्क होता है ना वो टैबलेट का साइज इंक्रीज होता है, बल्क इंक्रीज होता है, तो उसमें ना आ, ये अकेशिया जेलेटिन यूज़ होता है। ओके, तो आपका शिलैक तो है, वैसे तो आपका आ, सील कोटिंग में यूज़ होता है, जो हमने शुगर कोटिंग के स्टेप्स देखे थे, सबसे पहले आ, सील कोटिंग देखा था जो टू प्रिवेंट मॉइस्चर पेनिट्रेशन, तो उसमें सिलैक और शिलैक और जीन यूज़ हो रहे थे, तो वहाँ यूज़ होता है। तो इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमारा एंटेरिक कोटिंग एजेंट हो जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट है sugar coated tablets are polished by. तो पॉलिशिंग के लिए मैंने अभी आपको पता है एलिगेंस को इंप्रूव करने के लिए, शाइनी बनाने के लिए टैबलेट्स को, है ना, पॉलिशिंग करते हैं। शुगर कोटिंग के स्टेप्स में आपका लास्ट में पॉलिशिंग आता है, तो उसमें आपका बीज वैक्स यूज़ किया जाता है। ओके, ऑप्शन ए हो जाएगा बीज वैक्स। नेक्स्ट है tablet are placed into a coating chamber. Coating chamber में टैबलेट को रख दिया, बिल्कुल रख दिया। कह रहे आप क्या करा, hot air introduce through the bottom of the chamber, coating solution is applied through atomizing nozzle from the upper end of the chamber, this technique is called. इसको क्या कहोगे, चैम्बर कोटिंग कहोगे, स्प्रे पैन कोटिंग कहोगे, सीलिंग बिफोर शुगर कोटिंग या कोटिंग बाय एयर सस्पेंशन। तो ये है coating by air suspension. Okay, option D. Next है which is the final stage in sugar coating के डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स देखे थे। आ, सील कोटिंग देखा था आपने, सब कोटिंग देखा था, फिर आपका इसमें आ, सिर वो होता है सिरप कोटिंग होता है, syrup S Y R syrup coating होता है। आफ्टर दैट आपने फिनिशिंग देखा था, है ना, फिर पॉलिशिंग देखा था। तो लास्ट तो फाइनल पूछा है ना, तो फाइनल में तो पॉलिशिंग होता है जिसमें बीज वैक्स यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं, बीज वैक्स, ताकि टेबलेट शाइन करे, है ना। और जो है सब कोटिंग जो है ये टेबलेट का बल्क साइज बढ़ाने के लिए करी जाती है। इसमें जो है हमने अकेशिया और जिलेटिन यूज़ करा था। और स्मूथ कोटिंग और सील कोटिंग में शिलैक और जीन, और ये किस लिए कर रहे थे, मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए। ओके, नेक्स्ट है excessive quantity of lubricant dash the angle of repose. कह रहे हैं एक्सेसिव क्वांटिटी ऑफ लुब्रिकेंट क्या करेंगे, do not change, increase, decrease, increase and decrease. कह रहे हैं एक्सेसिव क्वांटिटी हो, क्वांटिटी होगी लुब्रिकेंट की, तो वो क्या करेंगे, ऑप्शन बी हो जाएगा, इंक्रीज करेंगे एंगल ऑफ रिपोज को। ओके, कह रहे लुब्रिकेंट जो है डिक्रीज करता है एंगल ऑफ रिपोज को to a certain extent, but excessive quantity lubricant की इंक्रीज करती है एंगल ऑफ रिपोज को। Next which of the following is water soluble lubricant. Water soluble lubricant बताना है। मैग्नीशियम स्टीयरेट है, पॉलीथिलीन ग्लाइकोल है, मिनरल एसिड है, स्टीयरिक एसिड है। ओके, तो आपने क्या बताना है, वाटर में कौन सा जो है वाटर सोल्यूबल लुब्रिकेंट है। आ, तो ये पॉलीथिलीन ग्लाइकोल होता है ना वाटर सोल्यूबल, ऑप्शन बी हो जाएगा। Next magnesium stearate is use in the formulation of tablet as. तो मैग्नीशियम स्टीयरेट का क्या यूज़ है, देखिए बाइंडर दिया है, डाइलुएंट दिया है, डिसइंटीग्रेंट दिया है या ग्लाइडेंट दिया है। ओके, देखिए बाइंडर, डाइलुएंट, डिसइंटीग्रेंट नहीं होता, ग्लाइडेंट हो जाएगा, है ना। तो मैग्नीशियम स्टीयरेट जो है ये एज ए ग्लाइडेंट भी यूज़ होगा और आपका लुब्रिकेंट भी होता है और ये एंटी एडहेरेंट भी होता है। ओके, तो इसमें ऑप्शन डी हो जाएगा आपका, ग्लाइडेंट हो जाएगा।
नेक्स्ट है during the formulation of tablet the purpose of adding magnesium stearate. तो अभी एक क्वेश्चन में देखा आपने मैग्नीशियम स्टीयरेट क्या काम कर रहा था, ग्लाइडेंट था। अब इस क्वेश्चन में देखिए binding agent, absorbing agent, disintegrating agent नहीं होता, इसमें आपका लुब्रिकेंट की तरह काम करेगा, है ना। उसमें ग्लाइडेंट था, इसमें लुब्रिकेंट। अब एक और फंक्शन एंटी एडहेरेंट का, वो भी क्वेश्चन देखिए, magnesium stearate is used as, देखिए डिसइंटीग्रेंट, बाइंडर, एंटीऑक्सीडेंट तो नहीं है ना, तो एंटी एडहेरेंट है। तो मैग्नीशियम स्टीयरेट है हमारा, लुब्रिकेंट भी है और हमारा एंटी एडहेरेंट भी है और ग्लाइडेंट भी है, ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट है Wurster process is also better known as rotary plate process, air suspension coating, coacervation process या पैन कोटिंग। तो इसे क्या कहते हैं, एयर सस्पेंशन कोटिंग कहेंगे। नेक्स्ट है Wurster process can be use to, किसके लिए यूज करते हैं, कोट करने के लिए टैबलेट्स को, determine the disintegration time, gas sterilize parenteral solution या ऑटोमेटिक फिलिंग ऑफ कैप्सूल। तो कोट के लिए, टेबलेट्स की कोटिंग्स के लिए यूज करा जाता है ना। नेक्स्ट है glut coater is a type of coating system. तो ग्लैट कोटर किस टाइप के कोटिंग सिस्टम का टाइप है, air suspension, perforated pan, conventional pan, fluidised bed. तो परफोरेटेड पैन में आता है ऑप्शन टू। नेक्स्ट है सील कोटिंग इज अप्लाइड। तो मैंने आपको बताया जो है शुगर कोटिंग के डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस में फर्स्ट सील कोटिंग आता है टू प्रिवेंट मॉइस्चर पेनिट्रेशन, और इसमें शिलैक और जीन यूज़ होते हैं। टैबलेट के साइज को बिल्ड करने के लिए सब कोटिंग आता है, अकेशिया और जिलेटिन यूज़ होता है to prevent moisture penetration into tablet core. Answer हो जाएगा option B, to round the edges none. Answer क्या हो गया, ऑप्शन बी। जैसे for the bulk formation during sugar coating, तो बल्क को बढ़ाने के लिए कौन सी कोटिंग करते हैं, सील कोटिंग तो मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए हो जाएगा। सब कोटिंग करेंगे बल्क को बढ़ाने के लिए। सिरप कोटिंग के टाइम पे कलरेंट्स ऐड किए जाते हैं, याद रखना है। बीज वैक्स एलिगेंस को इम्प्रूव करेगी और पॉलिशिंग के लिए बीज वैक्स यूज़ करेंगे। पॉलिशिंग में जो है टैबलेट की एलिगेंस इंप्रूव होती है, टैबलेट शाइनी बन जाती है। Next about fifty percent of final coated weight is gained in sugar coating of tablet is achieve in the, तो बल्क वाली स्टेज कौन सी है, जब टैबलेट का साइज बढ़ेगा, बल्क बल्क बढ़ेगा, तो सीलिंग में तो आपका मॉइस्चर पेनिट्रेशन को प्रिवेंट करने के लिए कर रहे हो, तो इसमें तो आपका शिलैक और जीन यूज कर रहे हो। सब कोटिंग है ना, ये बल्क को बढ़ाने के लिए करते हैं ना, तो इसी में ही fifty percent final coating weight gain हो जाएगा, याद रखना ऑप्शन बी हो जाएगा। ओके, सॉरी देखिए ये जो है थोड़ा सा, चलिए हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है sub coating is given to the tablet. तो सब कोटिंग क्यों करी जाती है? तो वही सब कोटिंग क्या करते हैं, टैबलेट का साइज बढ़ाने के लिए, बल्क बढ़ाने के लिए की जाती है। तो to increase the bulk, bulk को बढ़ाने के लिए, and to round up the edges, option A हो जाएगा। ओके, टू अवॉइड डिटोरेशन नहीं होगा, टू प्रिवेंट सोल्यूबिलिटी या फिर to avoid stickiness, option A हो जाएगा। नेक्स्ट है colourants are added in the process of sugar coating in one of the following step. Colourants मैंने आपको बताया कौन से स्टेप में ऐड करोगे। सील कोटिंग करते हो to prevent moisture penetration, shellac और जीन यूज होते हैं। सब कोटिंग में टेबलेट का साइज बिल्डअप होता है, बल्क बढ़ता है टैबलेट का, है ना, तो इसमें अकेशिया और जेलेटिन यूज होते हैं। सिरप कोटिंग के टाइम पे कलरेंट्स ऐड किए जाते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। बाकी पॉलिशिंग के लिए बीज वैक्स यूज होता है, याद रखना। ओके, नेक्स्ट है dash is use to determine granules की डेंसिटी को डिटरमाइन करने के लिए क्या यूज करेंगे? चिल्सोनेटर, बैरोमीटर, डायोसना मिक्सचर या पिक्नोमीटर, ऑप्शन डी हो जाएगा पिक्नोमीटर। नेक्स्ट है frictional force of loose powders are measured by. तो फ्रिक्शनल फोर्स है लूज पाउडर्स को, उसको मेजर करने के लिए क्या करेंगे? Dissolution, disintegration, angle of repose और यूनिफॉर्मिटी ऑफ वेट, है ना। तो फ्रिक्शनल फोर्स जो है लूज पाउडर्स का, तो उसको मेजर करते हैं एंगल ऑफ रिपोज से, है ना। किससे मेजर करेंगे इसको? एंगल ऑफ रिपोज से। ऑप्शन आपका जो है आ, सी राइट हो जाएगा, एंगल ऑफ रिपोज। देखिए एंगल ऑफ रिपोज की ना वैल्यू होती है, तो कह रहे हैं एंगल ऑफ रिपोज की वैल्यू अगर थर्टी डिग्री से कम होती है ना, अगर थर्टी डिग्री से कम होता है एंगल ऑफ रिपोज, तो पाउडर जो है उसका कैसा फ्लो होगा, तो उसकी फ्लो प्रॉपर्टीज़ गुड होती है। अगर थर्टी डिग्री से कम होता है तो पाउडर की गुड फ्लो प्रॉपर्टीज़ होती है, और अगर ये फोर्टी डिग्री से ज़्यादा हो जाएगा एंगल ऑफ रिपोज, तो पाउडर जो है उसकी फ्लो प्रॉपर्टी पुअर होती है। ओके, तो एंगल ऑफ रिपोज के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना। और इसका फॉर्मूला क्या होता है? Tan inverse height by radius होता है। टेन इनवर्स यहाँ पर एच बाय आर होता है एंगल ऑफ रिपोज का फॉर्मूला। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है in general disintegration time of uncoated tablet का मैंने आपको क्या बताया था? 45 मिनट्स तो बताया नहीं था। शुगर कोटेड का आपको जो है 60 मिनट्स बताया था। फिल्म कोटिंग का 30 मिनट्स बताया था। अनकोटेड का कितना बताया था? 15 मिनट्स बताया था। ऑप्शन थ्री सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ये हम रिवाइज कर चुके हैं ना, सोल्यूबल, डिस्पर्सिबल, सबलिंगुअल, इन तीनों का थ्री मिनट्स, एफरवेसेंट का पाँच minute, uncoated fifteen, film coated thirty, sugar coated sixty, enteric coated three hours, hard gelatin capsule का थर्टी मिनट में, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स का सिक्सटी मिनट्स। नेक्स्ट है unequal distribution of colour on the surface of tablet is called as. तो ये टैबलेट के डिफेक्ट अब आ गए हैं, तो unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling, है ना। तो क्या हो जाएगा? क्रैकिंग, चिपिंग, पिकिंग नहीं, ऑप्शन डी मॉटलिंग हो जाएगा। टैबलेट के डिफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। Next which of the following is true, कौन सी बात सही है भाई? Cam tracks guide the movement of punches, कह रहे कैम ट्रैक्स जो है पंचेस की मूवमेंट को गाइड करेंगे, ट्यूरेट्स होल्ड करेंगे, अपर एंड लोअर पंच को होल्ड करते हैं। डाई कह रहे डिफाइन करेंगे shape and size of tablet. Punches कह रहे हैं use to compress the granulation within the die, है ना, डाई में जो ग्रैन्यूल्स हैं उनको कंप्रेस करने के लिए पंचेस यूज होंगे। देखिए सारे ही चीज़ें सही हैं, ऑप्शन ई हो जाएगा ऑल। ओके, नेक्स्ट है which defect in the manufacturing of tablet occur when color does not distribute evenly throughout the tablet। वही unequal distribution of color on the surface of tablet is known as, वही वाला है, थोड़ा सा लैंग्वेज घुमा रखा है, है ना। तो क्या हो जाएगा, capping and splitting, mottling, double impression या बाइंडिंग इन द डाई, तो ये आपका मोटलिंग हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है in the film coating peeling is related to, तो फिल्म कोटिंग जो है उसमें पीलिंग का मतलब क्या है, large amount of film, uneven distribution of colour, logo या रफनेस ऑफ टैबलेट सरफेस। तो कह रहे हैं पीलिंग का मतलब होता है large amount of film, film coating में पीलिंग होता है large amount of film. Peeling is a tablet coating problem, तो टैबलेट कोटिंग डिफेक्ट में आता है पीलिंग। कह रहे हैं इसमें क्या होता है, लेयर जो होती है फिल्म की वो पील्ड फ्रॉम द टैबलेट के सरफेस से पील ऑफ हो जाएगी, है ना। नेक्स्ट है which of the following is not a tablet का डिफेक्ट नहीं है। चिपिंग बिल्कुल होता है, फेज इन्वर्जन होता है क्या, बिल्कुल नहीं होता, डबल इंप्रेशन और स्टिकिंग भी होता है। ऑप्शन बी जो है फेज इन्वर्जन नहीं होता। Next which of the following defect is due to high viscous coating solution की वजह से कौन सा डिफेक्ट होता है, लैमिनेशन, ऑरेंज पील, क्रैकिंग या ब्लशिंग। तो आपका जो है इसमें क्या हो जाएगा, ऑरेंज पील इफेक्ट होता है। Okay, highly viscous coating solution की वजह से। जैसे migration of colour in tablet formulation is known as, colour migrate कर जाता है, वही है मोटलिंग, पिकिंग, स्टिकिंग, कैपिंग, तो कलर का माइग्रेट होना वही unequal distribution of colour, option A. Okay, तो ये डिफेक्ट वैसे हमने पढ़ लिए थे, है ना। कैपिंग का मतलब क्या होता है, आ, जो कैप मतलब एक तरीके से कैप जो है टैबलेट जो है उसकी ऊपर वाली आ, जो है क्राउन या नीचे से, कह रहे पार्शियल और कंप्लीट सेपरेशन ऑफ टॉप और bottom of the tablet from main body of the tablet, है ना, या तो ऊपरी हिस्सा या फिर नीचे का, मतलब कि कैप जो है वो अलग हो गई है, है ना, तो ये आपका होता है कैपिंग। लैमिनेशन में एल से लैमिनेशन, एल से लेयर्स बताया, टैबलेट लेयर में सेपरेट हो जाएंगी। चिपिंग का मतलब क्या होता है, एज जो होते हैं ना टेबलेट के एजेस ब्रेक हो जाएंगे। स्टिकिंग का मतलब होता है टैबलेट जो है डाई वॉल से चिपक जाएगी, डाई की वॉल है वहाँ से टैबलेट अडहेयर हो जाएगी। पिकिंग का मतलब पिक कर लिया, मतलब पंच ने थोड़ा सा टैबलेट का जो मटेरियल पिक कर लिया, है ना, picking. When a small amount of material from tablet is sticking to and being removed off from the tablet surface by punch face, तो पंच के ना थोड़ा सा टैबलेट का मटेरियल जो है उसके मतलब स्टिक हो गया और फिर पंच ने उसको जो है रिमूव कर दिया, मतलब कि एक तरीके से पिक कर लिया, हाँ, तो इसे आप याद रख सकते हैं।
फिर आपका मॉटलिंग बताया, unequal distribution of colour. Next separation of tablet into two or more distinct layer, L से लेयर एल से लैमिनेशन, याद करो बिल्कुल सिंपल ऑप्शन बी है ना। Mottling, unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. Capping, top या bottom crown of the tablet separate हो जाएगा from the main body of the tablet, है ना। ब्रोकन टाइप सा कुछ नहीं है। मतलब chipping refers to, chipping, chipping में क्या था, separation of tablet into two or more layers से लैमिनेशन, एल से लेयर एल से लैमिनेशन, रिमूवल ऑफ अपर और lower layer of tablet, removal of material from the edges या material stick on the punch, punch पे स्टिक होगा और रिमूव हो जाएगा पंच फेस के थ्रू, तो वो तो पिकिंग में देखा था ना, तो ये चिपिंग में हो जाएगा, एजिस जो है वहाँ से रिमूव होता है टैबलेट की मटेरियल, है ना। आ, तो ये बता दिया मैंने सारा। नेक्स्ट है मॉटलिंग, वही unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. तो लेयर्स में लैमिनेशन हो गया, एल से लेयर एल से लैमिनेशन, कलर से लगा दो mottling, option B unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. Tablet का क्राउन अलग हो जाए, टॉप या बॉटम क्राउन सेपरेट हो जाए टैबलेट से, तो वो तो आपका होता है कैपिंग या रफ टेक्सचर, तो आपका ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट है unequal distribution of colour on surface of tablet, वही है, देखिए कितनी बार ही रिपीट हो रखा है क्वेश्चन, तो डिफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। Unequal distribution of color on a tablet with light and dark area standing out in a uniform surface is known as, वही है, थोड़ा सा लैंग्वेज अलग कर दिया, मॉटलिंग हो जाएगा, है ना। कैपिंग का मतलब क्या था, टॉप या bottom of the tablet separate हो जाता है from the main body of the tablet, है ना। पार्शियल और कंप्लीट रिमूवल ऑफ टॉप या bottom of the tablet from the main body of the tablet, capping, tablet की कैप हट गई। लैमिनेशन, एल से लैमिनेशन, एल से लेयर, लेयर्स में सेपरेट हो जाएंगी। पिकिंग, पिक कर लिया, जो पंच का फेस था ना वहां से टैबलेट का थोड़ा सा मटेरियल स्टिक हो गया पंच पे, और फिर उस पंच ने रिमूव ऑफ कर लिया, ये टैबलेट का जो है मटेरियल पंच के फेस के द्वारा रिमूव कर दिया गया, तो ये पिकिंग हो गया, पिक करके ले गया, है ना, वो समझ आ गया। तो याद करने के पॉइंट ऑफ व्यू इस टाइप से आप चीज़ों को याद कर सकते हैं। मोटलिंग बिल्कुल राइट होगा। Next the material remove by the upper punch from surface, देखिए टैबलेट के सरफेस से मटेरियल रिमूव हो गया अपर पंच, है ना, तो पंच पे थोड़ा सा स्टिक हो गया मटेरियल और पंच ने रिमूव कर दिया मटेरियल को, वही पिक कर लिया, है ना, पिकिंग हो जाएगा, वही है। कैपिंग तो आपका क्या हो जाएगा, कैपिंग कैप हट जाएगी, मतलब कि पार्शियल और कंप्लीट रिमूवल ऑफ टॉप और bottom of the tablet from main body of the tablet is known as capping. Picking जो पंच का फेस पिक कर लेगा मटेरियल को, है ना, वही है material remove by the upper punch from the surface of tablet. Lamination में लेयर्स याद रखना है, separation of tablet into two or more distinct layer. Mottling में unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling, option B याद रखना।
जैसे पार्शियल और कंप्लीट रिमूवल ऑफ टॉप और बॉटम ऑफ ए टैबलेट, वही है टॉप या bottom crown of tablet from the main body of the tablet is known as. Tablet की कैप हटा दी, क्या होगा, कैपिंग होगा, ऑप्शन ए। पिकिंग, वो पंच का फेस पिक कर लेगा, वो याद रखना है ना। स्टिकिंग जो है डाई वॉल से अडहेयर हो जाएगी, डाई की वॉल है ना उससे चिपक जाएगी, स्टिक हो जाएगी। और चिपिंग, चिपिंग में चिपक मत याद कर लेना, चिपिंग में एजिस से रिमूव हो रहा है टैबलेट का मटेरियल जो है एजिस से रिमूव हो जाता है। Okay, blooming a tablet coating defect, blooming tablet coating का डिफेक्ट है, इसमें क्या होता है, coating become dull, detachment of coating from surface of tablet, pits occur on the surface of tablets, volcanic like craters occur exposing tablet surface. तो कोटिंग डल हो जाती है ब्लूमिंग में, कोटिंग डल हो जाती है। अब ये देखिए क्रेटरिंग में क्या होता है, डिफेक्ट ऑफ फिल्म कोटिंग, जहाँ पर क्या वोल्केनिक लाइक क्रेटर्स जो है ये अपीयर हो जाता है एक्सपोजिंग टैबलेट सरफेस, ये क्रेटरिंग होता है। पिटिंग कह रहे हैं pits occur in, in the surface of tablet core without any visible disruption of the film coating. Blooming में कोटिंग डल हो जाएगी। ऑरेंज पील में क्या होता है, surface defect resulting in the film being rough, इसमें फिल्म जो होती है रफ और नॉन ग्लोसी हो जाती है। Next adhesion of tablet material, tablet की टैबलेट मटेरियल डाइवोल से अडहेयर हो गया, डाइवोल से चिपक गया, टैबलेट का मटेरियल डाइवोल से चिपक गया, तो किसमें था ये, मॉटलिंग में तो क्या था, unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. Picking में पंच का फेस क्या कर लेगा, पिक करके लेके जाएगा, पंच फेस जो है वहां से थोड़ा सा मटेरियल क्या है चिपक जाएगा और फिर वो, आ, स्टिक हो जाएगा और वो रिमूव हो जाएगा, पंच के फेस के द्वारा रिमूव कर लिया जाएगा। स्टिकिंग में अडहियर हो जाएगा डाइवोल से, tablet material adhere to the die wall, die की वॉल से टैबलेट का मटेरियल चिपक जाएगा, स्टिक हो जाएगा। और कैपिंग वही था, कैप हटाना, पार्शियल और कंप्लीट रिमूवल ऑफ टॉप और bottom crown of the tablet from the main body of the tablet is known as capping. Okay, मेरे हिसाब से टैबलेट के डिफेक्ट आपको मेरे हिसाब से याद हो गए होंगे, इतना मैंने रिवाइज कर दिया इनको। मतलब पुअरली मैन्युफैक्चर्ड टैबलेट में है small pin holes, small pin holes होते हैं, इन्हें क्या कहोगे। मॉटलिंग में तो आपका, अ, कलर से था, unequal distribution of colour on surface of tablet is known as mottling. Picking, cracking या लीचिंग। तो देखिए पिन होल्स है ना, ये पिकिंग होगा, ऑप्शन बी याद रखना, पी से पिन होल से पी से पिकिंग। तो which of the following is true, बात सही बताओ, ट्रू बताओ। कॉज ऑफ चिपिंग, कह रहा चिपिंग जो है एजिस से जो मटेरियल टैबलेट का जो ब्रेक हो रहा है, तो कह रहा चिपिंग का कॉज जो है एक्सेसिव कोटिंग प्रोसेस होता है। कॉज ऑफ क्रैकिंग, जो टैबलेट क्रैक हो रही है, क्रैकिंग का होता है हाई इंटरनल स्ट्रेस, स्ट्रेस होता है फिल्म में। ऑरेंज पील जो इफेक्ट होता है, कह रहा है उसमें पुअर स्प्रेडिंग होता है स्प्रे ड्रॉपलेट का। कॉज ऑफ ब्लिस्टरिंग का क्या कॉज है, over heating during spraying. All true, बता दीजिए क्या सही है।
ऑप्शन ई ऑल, सारी बातें सही लिखी हुई है ना। नेक्स्ट है एंटेरिक कोटिंग के ऊपर फिर से क्वेश्चन आ गया। तो enteric coating is given to tablet, तो क्यों देते हो बताओ, एंटेरिक कोटिंग क्यों करी जाती है? Protect the medicament from atmospheric effect, तो इसके लिए तो जरूरी नहीं है। Ensure highest concentration of drug in the intestine, बिल्कुल सही है, है ना। इंटेस्टाइन में ज़्यादा कंसंट्रेशन चाहिए होती है तो एंटेरिक कोटिंग कर देते हैं ताकि जो ड्रग है वो स्टमक में रिलीज़ ना हो, स्टमक में मेडिकामेंट रिलीज़ ना हो तो इंटेस्टाइन में जाके डिसइंटीग्रेट होगी, अपने मेडिकामेंट को इंटेस्टाइन में जाके रिलीज़ करेगी। Okay, separate chemical physical incompatible ingredient ये भी नहीं होता, प्रोलॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ एक्शन भी नहीं होता। आंसर ऑप्शन बी मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो गया है। ओके, नेक्स्ट है inadequate spreading of film coated film coating solution, inadequate spreading of film coating solution on tablet before drying, है ना। कह रहे ड्राई करने से पहले जो कोटिंग सॉल्यूशन है उसका इनएडिक्वेट स्प्रेडिंग हो जाती है, तो स्टिकिंग, पिकिंग, ऑरेंज पील या क्रैकिंग, तो ये ऑरेंज पील इफेक्ट होता है। ओके, नेक्स्ट है lactose is the most widely used diluent, बिल्कुल है, टैबलेट की फॉर्मुलेशंस में मोस्ट वाइडली यूज्ड डाइलुएंट होता है lactose. However it is not used, मैंने आपको बताया था मिलियार्ड रिएक्शन याद है तो कि भाई मोस्टली यूज करते हैं, बहुत ही अच्छा डाइलुएंट है, बट अमीन कंटेनिंग ड्रग्स के साथ में इसको यूज नहीं करेंगे, मिलियार्ड रिएक्शन करा देगा, डिस्कलरेशन करा देगा टैबलेट्स का। तो कौन सी, हाँ अमीन कंटेनिंग ड्रग कौन सी है, पायराजीनामाइड, आइब्यूप्रोफन, सल्फासिटामाइड या आइसोनियाजिड, तो ये आइसोनियाजिड के साथ में इसको यूज नहीं करेंगे। ओके, ऑप्शन डी हो जाएगा। Next, choose a diluent for a compressed tablet formulation, lactose, sucrose, starch, talc, तो सिंपल लैक्टोज हो जाएगा डाइलुएंट, तो लैक्टोज ही होगा ऑप्शन ए। मतलब मिलियार्ड रिएक्शन में क्या होता है तो बता रखा है सारा कुछ आपको। अब आप देखो complexation of phenolic group with metal, तो कह रहे हैं फिनोलिक ग्रुप जो है कॉम्प्लेक्सेशन कर लेंगे मेटल के साथ में, नहीं। डाइमराइजेशन होगा between sulfhydryl group and oxygen, नहीं। Reaction of amine group with lactose leading to browning and discoloration is the right answer, option C. बाकी interaction between alcohol and oxygen नहीं होता, आंसर क्या हो गया, ऑप्शन सी हो गया। मिलियार्ड रिएक्शन होती है, लैक्टोज को अगर यूज करेंगे अमीन कंटेनिंग बेसिक ड्रग के साथ में तो लैक्टोज क्या करा देता है, डिस्कलरेशन करा देता है। ओके, तो answer is option C. Next है Maillard reaction in tablet formulation occur due to which of the following reasons. Maillard reaction का रीजन क्या है, लैक्टोज रिएक्ट करेगा amino group of drug in absence of metal stearates या प्रेजेंस ऑफ मेटल स्टीयरेट्स, या माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज की तो बात ही नहीं है, क्रॉस कार्मिलोज भी रिएक्ट नहीं करता, बात तो लैक्टोज की हो रही है कि लैक्टोज ही मिलियार्ड रिएक्शन शो करता है ना।
In the presence of metal stearates याद रखना है, ऑप्शन बी हो जाएगा। ओके, जैसे मिलियार्ड रिएक्शन अकर किस किस के बीच में होती है, तो आपका जो है स्टार्च तो हटा दो, लाइन से हटा दो इसको, लैक्टोज और ये फिनोल के साथ भी नहीं होती, अमीन कंटेनिंग ड्रग के साथ में होती है। तो देखिए आपका एक बात और याद रखना, अनहाइड्रस लैक्टोज जो है ना ये मिलियार्ड रिएक्शन शो नहीं करता है ना, तो हाइड्रस लैक्टोज करता है, हाइड्रस लैक्टोज एंड अमीन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है powder with angle of repose of 25 can be categorised as. तो मैंने आपको एंगल ऑफ रिपोज के बारे में बताया, थर्टी डिग्री सेल्सियस से, थर्टी, सॉरी, थर्टी डिग्री से कम होगा तो पाउडर का गुड फ्लो होगा, और अगर फोर्टी से ज़्यादा होगा तो पुअर फ्लो होगा, है ना। तो पुअर, फैसिबल, पैसिबल, फेयर नहीं, एक्सीलेंट होगा। ट्वेंटी फाइव पे क्या होगा, ऑप्शन ही हो जाएगा एक्सीलेंट। ओके, तो कह रहे हैं पाउडर फ्लो स्मूथली अगर ट्वेंटी फाइव होता है और does not flow properly other angle of repose, हाँ मोर देन फिफ्टी हो जाएगा। तो नेक्स्ट है dash are inert substance that are added along with medicament to prepare granules बनाने के लिए मेडिकामेंट्स के साथ में जो इनर्ट सब्सटेंस ऐड करते हो ना, क्योंकि हमारा जो ड्रग है मेडिकामेंट है वो बहुत ही कम क्वांटिटी में है, तो इतने थोड़े से अमाउंट को हम जो है कंप्रेस करके टैबलेट कैसे बनाएं, है ना, तो इसीलिए एक्सीपिएंट्स ऐड किए जाते हैं। ओके, तो ये अच्छा एक्सी यही तो पूछा हुआ आपसे, क्या इनर्ट सब्सटेंस जो ऐड करते हो उन्हें क्या कहोगे, एक्सीपिएंट्स कहेंगे। नेक्स्ट है which of the following does not decide the flow property of powders. Powders की फ्लो प्रॉपर्टीज के लिए एंगल ऑफ रिपोज होता है, होजनर रेशियो होता है, कार्स इंडेक्स होता है, है ना, इसमें सॉल्युबिलिटी नहीं आएगा। ओके, नेक्स्ट है for drug which are given as enteric coated tablet all of the following are true except. Enteric coating वाली टेबलेट्स के बारे में सारी बात सही है, एक को छोड़ के देखिए फिर से एंटेरिक कोटिंग के ऊपर क्वेश्चन बन गया। Drug which are destroyed in acidic medium of stomach बिल्कुल सही है, एंटेरिक कोटिंग करेंगे। प्रोड्यूस इरिटेशन इन स्टमक बिल्कुल सही है। Absorption take place in intestine बिल्कुल सही है। अर्ली एक्शन नहीं, डिलेड एक्शन अगर रिक्वायर होता है तो करते हो, अर्ली एक्शन के लिए नहीं करोगे ना, ऑप्शन डी हो जाएगा आपका। एक्सेप्ट पूछा है। Next talc is used as glidant, talc का कितने परसेंट कंसंट्रेशन में एज अ ग्लाइडेंट यूज्ड होगा, तो फाइव परसेंट याद रख लेना, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है Noyes Whitney equation is use to estimate to determine, तो नॉइज विटनी इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, डिसोल्यूशन रेट को डिटरमाइन करने के लिए यूज होती है, ऑप्शन सी हो जाएगा डिसोल्यूशन रेट। नेक्स्ट है plating of punch is done by, punch की प्लेटिंग किससे करोगे, क्रोमियम, जिंक, आयरन या ओल, तो इसके लिए क्रोमियम होता है, plating of punch is done by chromium. Next है which of the following is true about aspartame. Aspartame synthetic sweetener में बताया, तो इसकी दो बातें बताई थी, एक तो क्या है 200 टाइम स्वीटर देन सुक्रोज, एक lack of stability in the presence of moisture, है ना।
दोनों ही बातें लिखी हुई है। Lack of stability in presence of moisture and 200 times sweeter than sucrose, तो दोनों बातें सही है ना। तो सिंथेटिक स्वीटनर में सुक्रोज तो 500 टाइम्स स्वीटर देन सुक्रो, आ, आ, जो आपका होता है सैकरिन, सैकरिन तो 500 टाइम्स स्वीटर देन सुक्रोज होता है, aspartame 200 times sweeter than sucrose होता है। सैकरिन क्या है आपका, carcinogenic, mutagenic, bitter after taste. और एस्पार्टेम के बारे में क्या है, lack of stability in presence of moisture. Okay, तो ये हमारे सारे टैबलेट्स के क्वेश्चन हो गए। ओके, कैप्सूल्स, तो कैप्सूल्स जो है कौन से टाइप की डोजेस फॉर्म में सबसे पहले तो आता है, है ना। तो कैप्सूल्स जो होते हैं हमारे सॉलिड डोजेस फॉर्म्स में आते हैं, है ना। और टैबलेट, कैप्सूल्स, पिल्स, ये सारे क्या है, solid doses form. Solid doses form में जो है उसमें हमारे यूनिट डोजेस फॉर्म है ना, यूनिट डोजेस फॉर्म में हमारा कैप्सूल आता है। ओके, तो और जो है सॉलिड डोजेस फॉर्म में हमारा कैप्सूल आएगा। और कैप्सूल की शेल होती है, है ना। कैप्सूल की शेल किसकी बनी होती है, जिलेटिन की बनी होती है। ओके, कैप्सूल्स हमारे होते हैं, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल होता है और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल होता है। ओके, तो ये दो टाइप के होते हैं, hard gelatin capsules and soft gelatin capsules होते हैं। ओके, और एक टर्म आती है आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट, ये बहुत बार पूछा जाता है। देखिए जिलेटिन जो आपका कैप्सूल की शेल बनाने में यूज़ हो रहा है, तो जिलेटिन होता है हमारा, जो जिलेटिन है दो टाइप का होता है, है ना। टाइप ए जिलेटिन होता है, type A gelatin and type B gelatin. तो टाइप ए जिलेटिन जो होता है, टाइप ए जिलेटिन जो है, देखिए जिलेटिन हमने पढ़ा है कि भाई जो एनिमल जो होते हैं उनकी बोन्स, स्किन, टेंडन्स, इन सब का जो है हाइड्रोलिट हाइड्रोलिटिक एक्सट्रैक्शन करते हैं ना, तो उससे ऑब्टेन होता है, है ना। तो टाइप ए जिलेटिन जो है तो ये एनिमल की स्किन से ऑब्टेन होता है। ओके, और ए से एसिड, एसिड हाइड्रोलिसिस से ऑब्टेन होता है ये, है ना। और टाइप बी जो है, बी से बोन, तो ये एनिमल की एनिमल की बोन से ऑब्टेन होता है। ओके, और इसमें अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस होती है। ओके, और isoelectric point type A gelatin का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होता है एट पीएच नाइन पर। ओके, और टाइप बी जिलेटिन का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होता है पीएच 4.7 पर। बहुत से एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा ये isoelectric point of type A gelatin, isoelectric point of type B gelatin, तो दोनों याद रखने हैं। ओके, टाइप ए का नाइन, टाइप बी का 4.7। ओके, तो ये हम याद रखेंगे। आ, एक आता है ratio of dry glycerine to dry gelatin for hard gelatin capsules जो होते हैं उनके लिए जो रेशो होता है किसका, ड्राई ग्लिसरीन और ड्राई जेलेटिन का रेशो जो होता है, है ना, वो किसके लिए, हार्ड जेलेटिन कैप्सूल्स के लिए, तो वो आपका फोर इज टू वन होता है, है ना। और मीडियम मीडियम के लिए ये रेशो कितना होता है, आ, ये पॉइंट फोर है, point six is to one होता है। और अगर कहें सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स के लिए तो point eight is to one होता है ये रेशो। हम तो ये भी आपको याद रखना है। जिलेटिन जो है कैप्सूल की शेल जिलेटिन की बनी होती है, है ना। तो जिलेटिन के केस में हमारा दो तीन टर्म आती है, जैसे ब्लूम स्ट्रेंथ। ब्लूम स्ट्रेंथ को ही हम क्या कहते हैं, जेल स्ट्रेंथ भी कह सकते हैं, है ना। तो ब्लूम स्ट्रेंथ, जिलेटिन का ब्लूम स्ट्रेंथ कितना होता है, तो 150 टू 250 ग्राम। तो इसकी यूनिट याद रखनी है, ग्राम होती है। तो 150 से 250 ग्राम होता है ब्लूम स्ट्रेंथ। ओके, जेलेटिन जो है इसका ब्लूम स्ट्रेंथ कितना होता है, 150 टू 250 ग्राम। आयरन कंटेंट जो होता है वो लेस देन 15 ppm है ना। तो जो शेल्स होती हैं, है ना, जेलेटिन की, तो जेलेटिन में कह रहे हैं आयरन कंटेंट जो है वो 15 ppm से कम होना चाहिए। ओके, विस्कोसिटी कितनी होनी चाहिए, 25 टू 45 मिली पॉइस। ओके, तो याद रखना है, कई बार हमें कंफ्यूज करने के लिए मिली पॉइस की जगह सेंटी पॉइस देंगे, है ना। आ, तो हमें अपना ये याद रखना है 25 टू 45 मिली पॉइस है, ये यूनिट भी याद रखना। ओके, इसकी ppm है, iron content less than 15 ppm, bloom strength 150 to 250 gram और विस्कोसिटी 25 टू 45 मिली पॉइस। ओके, तो ये याद रखेंगे। प्लास्टिसाइजर्स जो होते हैं, देखिए कैप्सूल की शेल जिलेटिन की बनी होती है ना, तो शेल्स जो होती है उनको इलास्टिसिटी प्रोवाइड कराते हैं प्लास्टिसाइजर्स। देखिए use to make capsule shell, capsule की जो शेल होती है उसको इलास्टिक या प्लास्टिक बनाने के लिए प्लास्टिसाइजर्स यूज़ करे जाते हैं। तो इनके एग्जाम्पल्स कौन कौन से हैं, ये बहुत बार क्वेश्चन आता है प्लास्टिसाइजर्स के एग्जाम्पल। तो मेन एग्जाम्पल तो आपका सोर्बिटोल होता है, सोर्बिटोल है, ग्लिसरीन है, पोली आप ये क्या प्रोपाइलिन ग्लाइकोल है। तो ये हमारे प्लास्टिसाइजर्स हैं जो कैप्सूल की शेल है उसको इलास्टिक या प्लास्टिक बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। इलास्टिसिटी प्रोवाइड करेंगे कैप्सूल की शेल को, सोर्बिटोल, ग्लिसरीन, ग्लिसरीन है, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल। प्रिजर्वेटिव्स भी यूज़ किए जाते हैं, तो पैराबेंस होते हैं, मिथाइल पैराबेन, प्रोपाइल पैराबेन, है ना। ओपेसिफायर जो होते हैं उनमें टिटेनियम डाइऑक्साइड आता है। ओके, फिर आपके फ्लेवरिंग एजेंट यूज़ होते हैं जिसमें इथाइल वैनिलिन आता है, है ना। और आपका जो कैप्सूल नंबर, उनकी कैपेसिटी, ये तो मतलब कि कैप्सूल में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, है ना। एक तो कैप्सूल का साइज जो होता है, देखिए ट्रिपल, इसमें देखिए capsule number and their capacity जो है, इसमें देखिए मैंने एक तरफ कैप्सूल के नंबर लिखे हुए हैं, है ना, जैसे ट्रिपल ज़ीरो। देखिए ट्रिपल ज़ीरो जो है ये लार्जेस्ट साइज होता है, कितना होता है, लार्जेस्ट, और इसमें लास्ट में फाइव लिखा हुआ है, दैट इज स्मॉलेस्ट, ओके, याद करने के लिए इस, आप है ना फाइव को ऐसे रिलेट करके याद भी कर सकते हो। वैसे अभी हमें पता रहता है क्योंकि बिल्कुल न्यू तो है नहीं, हमने इतनी बार पढ़ा है, है ना। तो ट्रिपल ज़ीरो लार्जेस्ट, फाइव वाला स्मॉलेस्ट होता है। ओके, तो कैप्सूल के नंबर है इधर, इधर आपके अप्रोक्सीमेट कैपेसिटी लिखी हुई है एम जी में, देखिए एम जी में भी लिखी हुई है और एम एल में भी कैपेसिटी लिखी हुई है। तो आपसे दोनों ही एग्जाम में बनते हैं क्वेश्चंस, एम जी में भी याद होनी चाहिए, एम एल में भी याद होनी चाहिए। ओके, कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं, ये तो हमें याद करनी ही करनी है। ओके, देखिए आ, कैप्सूल नंबर ये एक बार हाँ आप सारा जो है हमें विजिबल हो रही है। ओके, देखिए ट्रिपल ज़ीरो क्या बताया लार्जेस्ट, उसके बाद डबल ज़ीरो, फिर zero one two three four five, ये हमें पढ़ने होते हैं। तो कैपेसिटी इसकी आप कैसे याद रखोगे, देखिए मैं आपको याद करने का तरीका बताती हूँ। जैसे लास्ट वाले से स्टार्ट करिए आप लोग, है ना, आ, जो हमारा है लास्ट वाला फाइव वाला, तो देखिए नीचे से देखिए सौ लिखना है आपने, ये फिफ्टी फिफ्टी का डिफरेंस करना है, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, यहाँ पे आके रुक जाइए। उसके बाद वन फिफ्टी ऐड करना है, फोर फिफ्टी आ जाएगा, उसके बाद सिक्स फिफ्टी, उसके बाद नाइन फिफ्टी। ओके, थ्री हंड्रेड के बाद आपने वन फिफ्टी का डिफरेंस करना है, उसके बाद इस, इसमें वन फिफ्टी का डिफरेंस होगा और इसमें आपका टू हंड्रेड का होगा और उसमें आपका थ्री हंड्रेड का डिफरेंस होगा। ओके, तो थोड़ा सा इसको एक दो बार लिखेंगे तो ये बहुत ही इजीली आपको याद हो जाएगा। सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, तीन सौ पे आके four fifty, six fifty, nine fifty. तो largest size of capsule is triple zero and capacity जो है ट्रिपल ज़ीरो वाले की कितनी है, नाइन फिफ्टी एम जी है, ये एम जी में कैपेसिटी है। अभी मैं आपको एम एल में भी बताऊंगी। तो एम एल में कैपेसिटी ना आप एक तो याद रखो, लार्ज सबसे ज़्यादा वाले की तो one point three seven M L आपको याद रखनी ही है। ओके, और ये वाला है पॉइंट फिफ्टीन आप याद रखिएगा, है ना। उसके बाद आ, उसके बाद है आपको पहले टेन, उसमें जो है पॉइंटों में टेन ऐड करना है, उसके बाद फाइव, फिर उसके बाद टेन, उसके बाद फिफ्टीन, फिर ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी। ओके, टेन ऐड करेंगे पहले, उसके बाद फाइव ऐड करेंगे, फिर उसके बाद हम टेन ऐड करेंगे, फिर आप ऐड करेंगे, आप फिफ्टीन करेंगे, फिर ट्वेंटी, ट्वेंटी, दस, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, बीस, इसको याद रखना, दस, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, बीस। ओके, तो अभी टेन ऐड करिए, है ना। तो सबसे पहले टेन ऐड करना है, दस, अब पाँच, टेन, उसके बाद फाइव, फिर टेन, दस, पाँच, दस, पंद्रह, फिर आपका बीस, बीस का है ना मैंने, तो ये हो जाएगा सेवन फाइव, उसके बाद नाइन फाइव, है ना। तो इस टाइप से करेंगे तो आपको सारी कैपेसिटी याद हो जाएगी, एम एल में भी और एम जी में भी। ओके, तो ये हमारा है कैप्सूल नंबर और उनकी कैपेसिटी। तो ट्रिपल ज़ीरो जो लार्जेस्ट साइज़ है उसकी कैपेसिटी एम जी में हमने देख ली, एम एल में one point three seven M L, double zero वाले की point five nine five M L, zero वाले की point seven five M L, one की point five five M L, टू की पॉइंट फोर ज़ीरो, थ्री की पॉइंट थ्री ज़ीरो, फोर की पॉइंट टू फाइव और फाइव की पॉइंट वन फाइव। ओके, तो ये मैंने आपको बताया ना दस पाँच दस, तो ये आप पॉइंटों में इसको ऐड करना है, आप ये भी देख लेना। ओके, तो वैसे तो मैंने आपको थोड़ा सा याद करने के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया, बाकी इसमें आप पॉइंट में होगा ना, पॉइंट टेन इस टाइप से। ओके, तो हमें इतना कुछ लेना नहीं, हमें तो सिंपल अपना याद करना है। दस दस पाँच दस पंद्रह बीस बीस, एक तरीके से एक नंबर के तरीके से याद कर लीजिए। फिर हमें लास्ट से चलते जाना है कि हमें इतना इतना ऐड करना है। ओके, तो एक दो बार इसको करोगे ना तो वर्क करेगा, याद होगा आपको। तो कैप्सूल नंबर, उनकी कैपेसिटी समझ आ गई हमें, है ना। अब कुछ मशीन्स हैं, इनके नाम देखो क्योंकि बहुत बार एग्जाम में बने हैं क्वेश्चन। रोटोफिल, रोटोफिल क्या काम आती है? फिलिंग ऑफ पैलेट्स। देखिए रोटोफिल आपने याद रखना है, पैलेट्स को फिल करेगी कैप्सूल्स में, पैलेट्स की फिलिंग के लिए रोटोफिल। रोटोफिल मतलब पैलेट्स को फिल करने के लिए कैप्सूल्स में। क्वालिसील क्या करेगी? Filling of liquid in capsules में, लिक्विड को फिल करने के लिए क्वालिसील। रोटो वे, वे डब्ल्यू ई आई जी है, जिससे जो है वे को रिलेट करिए, कैप्सूल वेइंग मशीन, याद हो गया, सिंपल है। एरविका की डस्टिंग और पॉलिशिंग मशीन होती है। रोटो सोर्ट मतलब सोर्ट करती है ये, मतलब कि अलग अलग करती है, फिल्ड अनफिल्ड कैप्सूल्स जो है ना उनको अलग अलग करती है, sorting the filled capsules. Ecogel, Ecogel क्या करेगी? पाउडर्स फिल करेगी सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स में। ओके, रोटोफिल तो पैलेट्स फिल करेगी कैप्सूल्स में, क्वालिसील क्या करेगी? लिक्विड फिल करेगी कैप्सूल्स में, और जो आपका पाउडर्स है सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स में वो हमारा एक्कोजेल फिल करेगा। और रोटोवे कैप्सूल वेइंग मशीन, एरविका की dusting and polishing machine, roto sort आपका सोर्ट करेगी, मतलब कि अलग अलग करती है फिल्ड अनफिल्ड कैप्सूल्स इन सबको, sorting the filled capsules. Okay, तो ये मशीन्स देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपका टेबल बना दिया ताकि आप इसको ईजिली याद कर सकें। ओके, तो आपके जो इवैल्यूएशन के लिए डिसइंटीग्रेशन टाइम होता है तो हमने देखा था हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स का थर्टी मिनट था और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स का सिक्सटी मिनट या वन आवर बोल दीजिए, और एंटेरिक कोटेड टैबलेट हो या कैप्सूल हो थ्री आवर्स होता है। ओके, वेट वेरिएशन जो है आपका इसमें क्या होता है, इधर एवरेज ये आपको वेट लिखा हुआ है, इधर परसेंट डेविएशन। तो अगर 300 सौ एम जी से कम होता है वेट तो 10 परसेंट डेविएशन डेविएशन अलाउ होता है, और अगर 300 सौ एम जी इससे ज़्यादा है, है ना, 300 एम जी से कम है तो 10 परसेंट, तीन सौ एम जी इससे ज़्यादा है पॉइंट जो है सेवन पॉइंट फाइव जो है परसेंट डेविएशन अलाउड होता है। टेन और सेवन पॉइंट फाइव दो ही चीज़ें याद रखनी है इसमें, तीन सौ एम जी से कम, एक तीन सौ एम जी है उससे ज़्यादा। ओके, तो याद रखना थ्री हंड्रेड वाला याद रखना। ओके, तीन सौ एम जी से कम है तो टेन है, तीन सौ एम जी या तीन सौ एम जी से ज़्यादा है तो सेवन पॉइंट फाइव। ओके, क्लियर हो गया। तो एक कैप्सूल के बारे में मेन मेन हमने बातें देख ली। अभी क्वेश्चन के थ्रू इनको और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी जब हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे हमारे ना। देखिए capsules are which type of dosage form. तो कैप्सूल्स क्या बताया आपको, सॉलिड डोजेस फॉर्म में आता है। किसमें आता है? सॉलिड डोजेस फॉर्म में हमारा कैप्सूल आता है। तो लिक्विड में नहीं आता, गैसियस में नहीं आता, सेमी सॉलिड्स में नहीं आता, किसमें आता है? सॉलिड डोजेस फॉर्म में आता है। ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है which type of drug capsule doses contain. तो कैप्सूल में कौन से टाइप की जो है डोजेज जो है कौन से टाइप की ड्रग है? Triple dose, unit dose, nebular dose या डबल डोज। तो यूनिट डोज, यूनिट डोज में बताया था मैंने आपको कैप्सूल है ना, tablet, capsule, pills unit dose form में आते हैं। ऑप्शन बी क्लियर है। नेक्स्ट है capsule shells are made with. तो कैप्सूल की जो शेल होती है किसकी बनी होती है? शुगर की, जिलेटिन की, वैक्स की, ग्लिसरॉल की। किसकी बनी होती है शेल? कैप्सूल की शेल जिलेटिन की बनी होती है, है ना, जिलेटिन एक प्रोटीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following capsule number can accommodate maximum medicament. कौन सा कैप्सूल नंबर है जिसमें मैक्सिमम मेडिकामेंट आ सकता है? मतलब कि लार्जेस्ट साइज ऑफ कैप्सूल के बारे में क्वेश्चन है, है ना। तो आपके ऑप्शंस के अकॉर्डिंग वन जीरो थ्री फाइव कौन सा होगा? ऑप्शन बी हो जाएगा जीरो वाला, क्योंकि ट्रिपल जीरो ऑप्शन में दिया ही नहीं हुआ, जीरो ही दिया हुआ है, तो जीरो जो है हमारा लार्जेस्ट हो जाएगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो और फाइव तो स्मॉलेस्ट है ही, है ना। आ, तो कैप्सूल नंबर जो अकोमोडेट करेगा मैक्सिमम मेडिकामेंट इन सब में से, तो ये जीरो वाला है जिसमें मैक्सिमम मेडिकामेंट जो अकोमोडेट करेगा। ओके, नेक्स्ट है term capsule is derived from capsula. Capsule की टर्म जो है कैप्सुला से ली गई है। कैप्सुला का मतलब बताना, मतलब कैप्सुला विच इज ए, तो क्या है ये? ग्रीक टर्म है, स्पेनिश है, लैटिन है, फ्रेंच है, तो कौन सी टर्म है ये? तो ये लैटिन टर्म है। Okay, option C. Next Bloom strength is use to check the quality of. तो ब्लूम स्ट्रेंथ जो है किसकी क्वालिटी को चेक करने के लिए यूज करते हैं? लैक्टोज, एम्पाउल, एविसल, जिलेटिन। तो ब्लूम स्ट्रेंथ या जेल स्ट्रेंथ, तो ये आपका जो जिलेटिन होता है उसकी क्वालिटी को चेक करने के लिए यूज़ करते हैं। और ब्लूम स्ट्रेंथ हमारा जिलेटिन का कितना होता है? वन फिफ्टी टू टू फिफ्टी, और यूनिट क्या बताई थी? ग्राम होता है। ओके, नेक्स्ट है roto weigh is use to measure. तो रोटो वे जो है किसको मेजर करने के लिए यूज करोगे, है ना? Rotation speed of capsule, sorting speed of capsules, weight of capsule है नन। तो कैप्सूल वेइंग मशीन होती है रोटो वे, है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है Bloom strength of cross linked gelatin molecule. तो ब्लूम स्ट्रेंथ या जेल स्ट्रेंथ कितना बताया था? फिफ्टी टू फिफ्टी ट्वेंटी फाइव नहीं, one fifty to two fifty gram बिल्कुल सही, सेवेंटी फाइव से ये हंड्रेड भी नहीं होगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। जैसे प्लास्टिसाइजर्स आर, तो जो कैप्सूल की शेल है उसको इलास्टिसिटी प्रोवाइड करेंगे, है ना, इलास्टिक और प्लास्टिक बनाते हैं शेल को, आ, तो प्लास्टिसाइजर्स होते हैं जैसे कि ग्लिसरीन देखा था, है ना, सोर्बिटोल होता है, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा बोथ।
नेक्स्ट है empty capsule of gelatin should be handled at percent कितनी रिलेटिव ह्यूमिडिटी होनी चाहिए। जो एम्प्टी कैप्सूल्स होते हैं जेलेटिन के, तो उनमें कितनी जो है परसेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है, 1 टू 5%, 15 टू 30%, 30 टू 45 या 45 टू 60। तो ये होता है 30 टू 45% रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है। ओके, नेक्स्ट है among the following which is the largest size of the capsule. तो लार्जेस्ट ट्रिपल जीरो पढ़ते हो, but according to the option we have to answer. तो इसमें 0 1 2 डबल जीरो दिया है, तो आंसर इज ऑप्शन जो है आ, क्या हो जाएगा, डी। डबल जीरो वाला, इन चारों में से डबल जीरो वाला लार्जेस्ट है। ओके, नेक्स्ट है which of the following is the largest size of capsule. फिर से लार्जेस्ट का पूछा तो अभी 3 1 ट्रिपल जीरो डबल जीरो दिया है, तो ट्रिपल जीरो वाला लार्जेस्ट हो जाएगा। और इसकी कैपेसिटी मैंने आपको नाइन फिफ्टी एम जी बताई थी और एम एल में one point three seven M L बताई थी। दोनों याद रखने हैं, लार्जेस्ट का नाइन फिफ्टी एम जी और एम एल में one point three seven M L. Next है dash is the smallest capsule size. तो स्मॉलेस्ट हमारा 4 1 5 या 0, तो स्मॉलेस्ट हमारा 5 होता है, है ना, ऑप्शन सी हो जाएगा। और अगर कैपेसिटी आप स्मॉलेस्ट वाले की देखोगे तो एम जी में कितनी थी, मैंने आपसे कहा था 100, 150, 200, 250, 300, 450, 650, 950, है ना। तो सबसे पहले 100 आया था, स्मॉलेस्ट की हो जाएगी 100 एम जी। एम एल में मैंने दो तो आपको याद ही करने बताए थे, one point three seven M L और सबसे लास्ट वाला था point one five M L, है ना। उसके बाद इसमें 10 5 10 15 20 20 इस टाइप से हमें ऐड करते चलना है ना। तो आंसर ऑप्शन सी मेरे हिसाब से क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट है dash drug can not be filled in hard gelatin capsules. तो हार्ड जेलेटिन कैप्सूल्स में कौन से टाइप की ड्रग फिल नहीं कर सकते, रिडॉक्स, बेसिक, एसिडिक, हाइग्रोस्कोपिक। देखिए हाइग्रोस्कोपिक ड्रग्स होती हैं जो आपकी हाइग्रोस्कोपिक होते हैं, हाईली फ्लोरेसेंट्स होते हैं, डेलिक्वेसेंट्स मटीरियल्स होते हैं, ये सब जो है हार्ड जेलेटिन कैप्सूल्स में फिल नहीं करेंगे। ओके, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। तो ये, ये ना देखिए मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेंगे तो उससे कैप्सूल की शेल ब्रिटल हो जाएगी, है ना। नेक्स्ट है type B gelatin has an isoelectric point. तो मैंने आपसे बताया था कि भाई जेलेटिन जो है हमारा टाइप ए था और टाइप बी था, है ना। तो टाइप ए जो है आ, ये हमारा एनिमल की स्किन से ऑब्टेन हो रहा था और टाइप बी वाला जो बी से बोन है ना, बोन से ऑब्टेन हो रहा था। तो टाइप ए का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट मैंने बताया एट पी एच नाइन पर और टाइप बी का बताया एट पी एच 4.7 पर। तो बी का पूछा है तो ऑप्शन 2 करो, P H 4.7। Okay, next है approximate moisture content of a hard gelatin capsule. Hard gelatin capsule का जो है मॉइस्चर कंटेंट आपने बताना है नॉर्मल कंडीशन में, बट 20 टू 25% है, 13 टू 16% है, 3 टू 6% है, 7 टू 10% है। डी एस एस बी का ये प्रीवियस क्वेश्चन है। ओके, तो ये होता है 13 टू 16% मॉइस्चर कंटेंट होता है हमारा हार्ड जेलेटिन कैप्सूल का, 13 टू 16% है ना, 12 टू 15% भी आता है। ओके, नेक्स्ट है optimum moisture content of capsule shell is range between twelve to fifteen, eight to twelve, two to six या एटीन टू ट्वेंटी टू। हाँ, तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा twelve to fifteen percent. Okay, next है empty gelatin shell will be having a moisture content of twelve to fifteen, thirty five to forty, eighteen to twenty five या फाइव टू सेवन परसेंट। तो ये ट्वेल्व टू फिफ्टीन हो जाएगा। एम्प्टी जो जेलेटिन शेल होती है इनका मॉइस्चर कंटेंट बारह से पंद्रह परसेंट होता है। नेक्स्ट है dash is specifically design to fill pellets. तो मैंने आपको सारी जो इक्विपमेंट जो मशीन्स बताई थी ना, तो पैलेट्स को फिल करने के लिए कौन सी बताई थी, रोटो फिल, रोटो सोर्ट। तो ये सोर्टिंग मशीन्स थी जो फिल्ड कैप्सूल्स को सोर्ट कर रही थी, एक्कोफिल या ओल, है ना। तो पैलेट्स के लिए हमारा रोटोफिल यूज़ हुआ था। पैलेट्स के लिए कौन सा था, रोटोफिल यूज़ हुआ था। तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, ए, रोटोफिल यूज़ हुआ था पैलेट्स को फिल करने के लिए, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, bloom is a measure for of gelatin. तो ब्लूम जो है ये किसको मेजर करता है, जिलेटिन का ब्लूम जो हम मैंने देखा था, हमने देखा था ब्लूम स्ट्रेंथ या जेल स्ट्रेंथ होता है, है ना। तो किसको मेजर करता है ये, देखिए डिसोल्यूशन, एडहेसिवनेस, इलास्टिसिटी या कोहेसिवनेस। तो ब्लूम स्ट्रेंथ या जेल स्ट्रेंथ किसे जो है ये मेजर करेगा, तो ये हमारा कोहेसिवनेस जो है जिलेटिन मॉलिक्यूल्स की कोहेसिवनेस जो है ना उसे मेजर करता है ब्लूम स्ट्रेंथ जो होता है ब्लूम, है ना। ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है measurement of cohesive strength of cross linking that occur between gelatin molecule and is proportional होता है ये मॉलिक्यूलर वेट ऑफ जेलेटिन के। तो क्या है, Bloom strength, viscosity, surface tension, none. तो ये हमारा ब्लूम स्ट्रेंथ होता है, इसको जेल स्ट्रेंथ भी कहते हैं। तो ये क्या होता है, cohesive strength of the cross linking that occur between gelatin molecule. और जो ब्लूम स्ट्रेंथ है वो डायरेक्टली कह रहे हैं प्रोपोर्शनल होता है मॉलिक्यूलर वेट, जेलेटिन का जो मॉलिक्यूलर वेट है उसके प्रोपोर्शनल होता है। ओके, नेक्स्ट है filling capacity of an empty capsule size two. तो एम एल में कैपेसिटी आपसे पूछी हुई है, है ना, और कितने नंबर की, टू नंबर की, है ना। तो आपसे पूछी है टू नंबर की। तो देखिए हमने बनाया था ट्रिपल ज़ीरो, फिर डबल ज़ीरो, उसके बाद ऐसे बनाते हैं इस टाइप से, है ना। ट्रिपल ज़ीरो बनाया था, उसके बाद डबल ज़ीरो, उसके बाद ज़ीरो, है ना, फिर वन टू थ्री फोर और फाइव। ओके, तो मैंने कहा था one point three seven M L याद रखो फर्स्ट वाली, और लास्ट वाली zero point one five M L याद रखो। आप देखिए दस पाँच दस पंद्रह बीस बीस, ये याद रखो, दस पाँच दस पंद्रह बीस बीस। अब इसमें आ, मतलब कि पॉइंट है, लेकिन हम थोड़ा सा अपने याद करने के पर्पज से करें। अब टेन ऐड करो, ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन में पॉइंट टेन होंगे तो पॉइंट टू फाइव है ना, दस कर दिया। अब पाँच करो, ये पॉइंट थ्री बन गया, दस पाँच फिर दस दोबारा से, दस पाँच दस फिर पंद्रह, तो ये वन वाला बन जाएगा कितना, यहाँ लिख देती हूँ जीरो पॉइंट फाइव फाइव, दस पाँच दस पंद्रह फिर बीस बीस, तो पॉइंट सेवन फाइव और पॉइंट नाइन फाइव, है ना, इस टाइप से बहुत अच्छे से याद होगा आपको। ओके, हाँ, तो आप सब देखो कौन सा पूछा है, कैप्सूल साइज टू, टू वाला ये रहा, ये रहा टू वाला पॉइंट फोर जीरो, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, पॉइंट फोर जीरो हो जाएगा। कैप्सूल नंबर टू की कैपेसिटी किसमें, एम एल में आपसे पूछी है। पॉइंट सेवन फाइव ये ऊपर है जो आपके जीरो वाले की, आ, जीरो वाले की कैपेसिटी हो जाएगी, है ना, point seven five, point five five किसकी, पॉइंट हाँ फाइव फाइव हमने इसकी देखी वन वाले की, है ना, और वन पॉइंट थ्री सेवन आपको पता ही है ट्रिपल जीरो वाले की है। ओके, तो ध्यान रखना है इसको, ऑप्शन ए हो गया। नेक्स्ट फिर मैंने ये मैंने आपको बताई दिया, हम तो हमें तो याद हो गया अच्छे से। Next identify the capsule of smallest size, तो स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट तो पता ही है, ट्रिपल जीरो तो क्या है, लार्जेस्ट है, और स्मॉलेस्ट कौन सा है, ऑप्शन सी, मतलब कि फाइव वाला। Next which of the following is use to make capsule, किस शेल को इलास्टिक या प्लास्टिक बनाने के लिए वही प्लास्टिसाइजर्स यूज करोगे, तो सोर्बिटोल, टिटानियम डाइऑक्साइड तो ओपेसिफायर होता है, है ना, बेंटोनाइट या अकेशिया, ऑप्शन ए हो जाएगा सोर्बिटोल। नेक्स्ट है which one is an opacifying agent use in capsule, तो ओपेसिफाइंग एजेंट कौन सा है, titanium dioxide, gelatin, methyl paraben तो आपका प्रिजर्वेटिव होता है, है ना, फुमेरिक एसिड, तो ऑप्शन ए हो जाएगा टिटेनियम डाइऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है capsule are available both as dash capsules and dash capsules, compressed नहीं, शुगर कोटेड, एंटेरिक कोटेड, तो इसमें एंटेरिक कोटेड वैसे होते हैं बट ये नहीं होगा। मेनली जो है हमारे हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स होते हैं और सॉफ्ट जिलेटिन बस कैप्सूल्स होते हैं, यही इसका क्लासिफिकेशन है, मेनली हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स होते हैं। ओके, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है convenient dosage form to deliver pellets, pellets को डिलीवर करने के लिए ग्रैनुलर मटेरियल्स को ओरली डिलीवर करने के लिए कन्वीनियंट डोजेस फॉर्म कौन सा है, hard gelatin capsules, soft gelatin capsules, layer tablets या कंप्रेस टैबलेट्स नहीं होगा, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स होगा पैलेट्स को और ग्रैनुलर मटेरियल्स को डिलीवर करने के लिए। ओके, नेक्स्ट है suitable bloom strength gelatin capsule का मैंने बताया था कितना, 150 टू 250 ग्राम हमने देखा था, तो इसमें देखिए 150 से 250 नहीं दिया, 280 दिया, कोई बात नहीं, नियर अबाउट ऑप्शन देख लेते, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अगर 150 टू 250 नहीं दिया हुआ तो ये भी उसके नियर अबाउट ही है, ऑप्शन नहीं हो जाएगा, और यूनिट जो है वो ग्राम है, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है टाइप ए जिलेटिन का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पूछा है तो बताया था, टाइप ए का क्या बताया था, नाइन बताया था, और टाइप बी का पीएच कितने पे, 4.7 पे, तो टाइप ए का पूछा है तो ऑप्शन बी हो जाएगा नाइन। नेक्स्ट है isoelectric point of type B gelatin, type B gelatin का क्या पूछा है, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पूछा है, डिराइव फ्रॉम, तो टाइप बी जो है अल्कली ट्रीटेड प्रिकर्सर से डिराइव किया जाता है जो एनिमल की बोन्स होती है, है ना, उनसे। तो आपका टाइप बी का आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट अभी बताया पीएच 4.7 पर, टाइप ए के लिए पीएच 9 बताया था, है ना, ऑप्शन डी हो जाएगा पीएच 4.7 और पीएच 9 टाइप ए जिलेटिन के लिए हो जाएगा। ओके, Next approximate capacity of one number hard gelatin capsule is M G में बतानी है, तो वही ट्रिपल ज़ीरो वही बनाओ और लास्ट मैंने देखिए ट्रिपल ज़ीरो फिर डबल ज़ीरो फिर ज़ीरो है ना, फिर वन टू थ्री फोर और फाइव है ना। लास्ट से बताया था हंड्रेड से सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, उसके बाद फोर फिफ्टी, फिर आपका सिक्स फिफ्टी और नाइन फिफ्टी। ओके, ये एम जी में है। तो आपसे वन वाले की पूछी है तो ये रहा वन वाला तीन सौ एम जी। ओके, तो देखिए आपका जो वन फिफ्टी है वो तो फोर वाले के लिए हो जाएगा, तीन सौ वाले के लिए जो आपका ऑप्शन बी हो गया, मतलब वन वाले के लिए तीन सौ एम जी, फोर फिफ्टी आपका ज़ीरो वाले के लिए हो गया और सिक्स फिफ्टी आपका डबल ज़ीरो वाले के लिए हो गया। ओके, इस टाइप से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो फिर से लिख दिया। नेक्स्ट है triple zero capsule size capsule can fill the volume of, तो ट्रिपल ज़ीरो तो लार्जेस्ट है तो उसका तो हमने याद ही कर रखा है वन पॉइंट थ्री सेवन या वन पॉइंट थ्री सिक्स जो भी आपको ऑप्शन में मिलता है, वन पॉइंट थ्री सिक्स या one point three seven M L है ना। पॉइंट नाइन फाइव इससे पहले वाले में था, ट्रिपल ज़ीरो वाले में था, है ना, तो आपका आंसर ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट है three size of capsule will have dash M L capacity, three number वाले के लिए पूछा है कितनी एम एल में कैपेसिटी होगी, one point three point nine five, देखिए पॉइंट नाइन फाइव तो आपकी डबल ज़ीरो वाले की थी है ना, पॉइंट नाइन फाइव के बाद तो आपका one point three seven M L आ रहा था, पॉइंट सिक्स एट या पॉइंट थ्री ज़ीरो है ना, तो थ्री नंबर का जो कैप्सूल है उसकी पॉइंट थ्री ज़ीरो होती है। तो मैंने अभी आपको बता दिया आपको कैसे किस टाइप से इसको याद रखना है। ओके, दस पाँच दस पंद्रह बीस बीस करके आपको जो है, फिर से मैं आपको बता देती हूँ, पॉइंट वन फाइव जो सबसे लास्ट वाला फाइव वाले का है ना, तो उसके बाद आपने क्या करना है दस पॉइंट टू फाइव, फिर आपका पॉइंट थ्री ज़ीरो, दस पाँच, फिर दस, फिर पंद्रह, उसके बाद बीस और बीस और वन पॉइंट थ्री सेवन तो आप याद ही रखेंगे। तो ट्रिपल ज़ीरो वाले का ये हो गया, डबल ज़ीरो वाले का ये, ये ज़ीरो वाले का, ये वन का, सॉरी ये है वन वाले का, ये टू का, ये थ्री का, ये फोर का और ये फाइव का। ओके, तो आपसे थ्री का पूछा है ना, तो थ्री का ये हो गया point three zero M L. Okay, next है आइडियल साइज फॉर फिलिंग तीन सौ M G, three hundred M G aspirin को फिल करना है, तो क्या साइज है वही लगाओ, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, फिर फोर फिफ्टी, फिर सिक्स फिफ्टी और फिर एक बच गया नाइन फिफ्टी, है ना। तो ये ट्रिपल ज़ीरो वाले का था, ये डबल ज़ीरो, ये ज़ीरो, ये one two three four five. तो ये आपसे तीन सौ एम जी के लिए पूछा तो कैप्सूल नंबर वन आ जाएगा, बिल्कुल सिंपल है ना, ऑप्शन बी मेरे हिसाब से आप सभी को क्लियर है। और ज़ीरो वाले के लिए कौन सा हो गया, फोर फिफ्टी हो गया है ना, तो ज़ीरो के लिए ये फोर फिफ्टी एम जी होता तो ज़ीरो आंसर होता, टू आंसर कब होता अगर ये होता है आपका टू फिफ्टी एम जी होता, थ्री आंसर कब होता अगर आपका टू हंड्रेड एम जी होता। ओके, नेक्स्ट है gelatin is used as a, तो जेलेटिन क्या है? एनकैप्सुलेटिंग एजेंट है, एंटीमाइक्रोबियल है, विस्कोसिटी एजेंट है, टैबलेट ग्लाइडेंट। तो क्या होता है? एनकैप्सुलेटिंग एजेंट होता है हमारा gelatin. Next role of glycerine और sorbitol in the manufacturing of capsule shell. तो ग्लिसरीन और सोर्बिटोल क्या होते हैं? प्लास्टिसाइजर्स होते हैं, कैप्सूल की शेल को इलास्टिक या प्लास्टिक बनाते हैं। तो क्या है ये? प्लास्टिसाइजर्स होते हैं, है ना। तो हमारा प्रिजर्वेटिव तो मिथाइल पैराबेन, जो पैराबेन्स होते हैं मिथाइल पैराबेन और प्रोपाइल पैराबेन होते हैं। और पैसिफायर में आपका टिटेनियम डाइऑक्साइड आता है। फ्लेवरिंग एजेंट मैंने आपको क्या बताया था? Ethyl vanillin. Okay, next question है correct statement with respect to hard gelatin capsules के बारे में कौन सा करेक्ट है? बॉडी कहते हैं लॉन्गर होती है, कैप लॉन्गर, कैप लॉन्गर नहीं होती, कैप छोटी होती है, बॉडी लंबी होती है, दोनों इक्वल नहीं होते। बॉडी इज शॉर्टर नहीं, देखिए कैप छोटी होती है, बॉडी लॉन्गर होती है। ओके, ऑप्शन ए हो जाएगा। Next ratio of dry glycerine to dry gelatin for hard gelatin capsule. तो मैंने अभी आपको बताया था ये रेशो ड्राई ग्लिसरीन और ड्राई जेलेटिन का रेशो हार्ड जेलेटिन कैप्सूल्स के लिए कितना था, हार्ड के लिए, मीडियम के लिए, सॉफ्ट के लिए हमने देखा था। तो हार्ड के लिए तो ये था कितना, point four is to one, soft के लिए ये था point six is to one, है ना। मीड, जो मीडियम था उसके लिए था ये, मीडियम के लिए, मीडियम के लिए, सॉफ्ट के लिए ये होगा point eight eight is to one. तो आपसे तो हार्ड का पूछा है ना, ऑप्शन बी हो जाएगा point four is to one. Okay, जैसे filling of pellets in capsule is done by, तो पैलेट्स को फिल करना है कैप्सूल्स में, तो रोटोसोर्ट तो आपका क्या करेगा, ये तो सॉर्टिंग का काम करेगा फिल्ड कैप्सूल्स को, है ना। रोटोफिल जो है पैलेट की फिलिंग करेगा, rotofill is used for filling of pellets in capsules. बाकी एक्कोफिल है और पैलेटोफिल, तो ऑप्शन हमारा बी क्लियर है। जैसे filling of liquid in capsule, तो देखिए पैलेट्स के लिए रोटोफिल हमने देखा है ना, अभी कह रहे हैं लिक्विड को फिल करना है, तो रोटोफिल तो पैलेट्स को फिल कर रहा है, है ना, कैप्सूल में। क्वालिसिल एम जी टू है लिक्विसिल, तो लिक्विड को फिल करना है कैप्सूल्स में, तो क्वालिसील, लिक्विड को फिल करने के लिए क्वालिसील, पैलेट्स के लिए रोटोफिल। ओके, नेक्स्ट है following is the filling machine, filling principle in the capsule filling machine except. कह रहे सारे के सारे प्रिंसिपल है एक को छोड़ के, auger filling, vibratory principle, dosator principle या होपर फिलिंग। तो कह रहे होपर फिलिंग नहीं होता, बाकी ओगर फिलिंग, डोसेटर प्रिंसिपल और वाइब्रेटरी प्रिंसिपल होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है following are capsules imprinting machine except Hartnett, Macofer, Merchem या एक्ली, है ना। तो एक्सेप्ट पूछा है तो मैकोफर को छोड़ के बाकी तीनों क्या है, कैप्सूल इम्प्रिंटिंग मशीन है। नेक्स्ट है which of the following is true, कौन सी बात सही है। रोटोवे क्या कैप्सूल वेइंग मशीन बिल्कुल सही, मैंने आपको बताया था, वेट को इसे याद रखो। एरविका की क्या बताई थी, डस्टिंग एंड पॉलिशिंग मशीन बताई थी, तो ऑप्शन सी हो गया, दोनों सही है।
नेक्स्ट है इन कैप्सूल्स रोटो सोर्ट, सोर्ट क्या करती है, sorting of the filled capsules, है ना। तो क्या करती है, फिलिंग पाउडर्स, पाउडर्स को फिल नहीं कर रही। फिलिंग ऑफ पैलेट्स, तो पैलेट्स के लिए रोटोफिल था। Liquids, filling of liquids, liquids के लिए क्वालिसील देखा था। सॉर्टिंग द फिल्ड कैप्सूल्स को सॉर्ट करेगी, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है green bones are used for preparation of gelatin of the type. तो मैंने आपको बोन के बी से बताया, टाइप बी के लिए और टाइप ए के लिए स्किन, एनिमल की स्किन यूज़ करी जाती है, है ना। तो और isoelectric point, point type A का नाइन था एट पी एच और ये फोर पॉइंट सेवन पी एच पे आता है, है ना। तो आपसे क्या पूछा बोन्स का, तो बोन्स के बी को रिलेट करिए टाइप बी से, तो ऑप्शन बी हो जाएगा type B gelatin. Okay, next है solid fill for hard gelatin capsules frequently contain which of the following excipient. तो डिसइंटीग्रेंट आपसे पूछा है, तो ग्लाइडेंट, तो ग्लाइडेंट ही है जो फ्लो प्रोमोटर्स होते हैं। Lactose most commonly use diluent होता है। मैग्नीशियम स्टीयरेट आपका लुब्रिकेंट में आता है। Answer is option four, starch is used as disintegrant. Next ratio of dry glycerine to dry gelatin, आपको सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स के लिए पूछा है। हार्ड के लिए point four is to one बताया था, सॉफ्ट के लिए point eight is to one और मीडियम के लिए point six is to one. Okay, next है which of the following process is not continuous for filling of soft gelatin capsules की फिलिंग के लिए कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस नहीं है। Rotary die process, plate process, reciprocating die process या एक्वोजेल या स्टर्न मशीन। तो जो है आ, जो कॉन्टिन्यूस नहीं है वो प्लेट प्रोसेस नहीं होती। नेक्स्ट है Janasi instrument is used for to determine particle size, to determine rheology of semi solids, tablet की कोटिंग, सारे ही नहीं होंगे, कैप्सूल मशीन है एक टाइप की, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है gelatin and glycerine are used for the preparation of lamellae in a specific ratio, identify the correct ratio. तो ये ऑप्शन देख लीजिए, करेक्ट रेशियो आपका नाइन नाइन टू वन होता है। नेक्स्ट है which type of gelatin capsule is more suitable for uh, liquid and oily formulations and is known for its flexibility and ease of swallowing. कौन से टाइप के जिलेटिन की बात हो रही है, है ना, लिक्विड्स के लिए और ऑयली फॉर्मुलेशंस के लिए। तो soft gelatin capsules vegetarian, enteric coated या हार्ड, तो ये सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स यूज होगा। हार्ड में तो आप सॉलिड्स जैसे पैलेट्स, ग्रैन्यूल्स फिल करते हो। सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स जो है इसमें क्या फिल कर, कर सकते हैं हम, लिक्विड्स और ऑयली फॉर्मुलेशंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है रोटोसोर्ट इज एन इक्विपमेंट। तो रोटोसोर्ट क्या बताया, सोर्ट करेगा ये फिल्ड कैप्सूल्स को, to separate unfilled capsules, to separate important tablet की बात तो नहीं कर रहे, to fix the cap and body of the capsules after filling ऐसा भी नहीं होता, to adjust required compression tablet की बात ही नहीं कर रहे, तो सेपरेट करेगा अनफिल्ड कैप्सूल्स को, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the ideal combination for testing the solubility of enteric coated capsule in alkaline medium में जो जो एंटेरिक कोटेड जो कैप्सूल है उसकी सोल्युबिलिटी को टेस्ट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, अल्कलाइन मीडियम प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो सोडियम बाइकार्बोनेट तो सभी में दिया है, पोटाशियम हाइड्रोक्साइड एंड पेप्सिन दिया है, सोडियम टोरोकोल, टोरोग्लाइकोकोलेट और पेपेन, पैनक्रिएटिन के साथ टोरोग्लाइकोकोलेट या बिलीरुबिन। तो ये ऑप्शन सी आपने याद रखना है। ओके, सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में पैनक्रिएटिन, सोडियम टोरोग्लाइकोकोलेट। ओके, नेक्स्ट है rotosort is a machine which is use to sort out. तो रोटोसोर्ट के ऊपर बहुत बार क्वेश्चन बना है, टैबलेट की बात नहीं हो रही, एम्पुल्स की नहीं हो रही, सील्ड कंटेनर्स नहीं, फिल्ड कैप्सूल्स को सोर्ट करेगी, है ना, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है dash work on the principle of dielectric constant and remove unfilled capsules को रिमूव करेगा। रोटोवे तो वे करने के लिए यूज होगा, वेरी कैप, एकोफिल या रोटोफिल, तो आपका जो है ये आंसर हो जाएगा वेरी कैप होता है ये। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है if the average weight of capsule content is 350 M G then allowed percent permitted weight variation. तो मैंने आपको बताया था अगर 300 एम जी से कम होता है तो 10% का वेरिएशन अलाउड है, 300 एम जी से ज़्यादा होता है तो 7.5%। तो ऑप्शन बी हो जाएगा 7.5% क्योंकि आपको 350 एम जी दिया है जो कि 300 एम जी से ज़्यादा है, तो डेविएशन कितना अलाउड है 7.5%। नेक्स्ट है which of the following is true, कौन सी बात सही है। Capsule shell is made by gelatin, बिल्कुल सही है, कैप्सूल की शेल जेलेटिन की बनी होती है। स्मॉलेस्ट कैप्सूल साइज 5 होता है, लार्जेस्ट ट्रिपल जीरो, तीनों बातें सही है, ऑप्शन डी हो जाएगा all. Next gelatin used for soft gel manufacturing should not contain more than dash ppm of iron. तो मैंने आपको आयरन बताया था, आ, 15 पीपीएम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 15 है ना, तो आयरन कंटेंट जो है जेलेटिन का वो 15 पीपीएम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। विस्कोसिटी ऑफ जेलेटिन कितनी बताई थी, twenty five to, twenty five to forty five milli forty five milli poise बताई थी। और ब्लूम स्ट्रेंथ हमारा 150 टू 250 ग्राम हमने देखा था। नेक्स्ट है in capsule rotofill is used for filling, तो फिर से रोटोफिल पूछ लिया, पाउडर, पैलेट, लिक्विड है कोरोसिव लिक्विड, तो पैलेट्स की फिलिंग के लिए रोटोफिल आता है, पैलेट्स को फिल करने के लिए रोटोफिल। ओके, नेक्स्ट है viscosity of gelatin can range from, तो विस्कोसिटी बताइए 25 टू 45 मिली पॉइस है ना, तो ऑप्शन देखियो 25 से 45 दिया है, दो ऑप्शन में दिया है, तो दो ऑप्शन तो काट दो, पॉइस नहीं होता, यूनिट मैंने आपसे कहा था याद रखना मिली पॉइस है, है ना, तो आपको इसमें देखिए सेम देखिए यूनिट में चेंज कर रखा है, तो यूनिट आपको इसका मतलब याद होनी चाहिए। जैसे in capsule making the bloom strength of gelatin is proportional to molecular weight, हमने देखा था ब्लूम स्ट्रेंथ जो होता है जेलेटिन का मॉलिक्यूलर वेट के प्रोपोर्शनल होता है जेलेटिन का, and is a measure of, किसको मेजर करता है, कोहेसिव स्ट्रेंथ ऑफ सॉल्वेंट नहीं, cohesive strength of cross linking that occur between gelatin molecule, option B हो जाएगा, बाकी एडहेसिव स्ट्रेंथ वाला नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट है disintegration time hard gelatin capsule का पूछा है, तो हमने डिसइंटीग्रेशन टाइम कितना देखा था, हार्ड जेलेटिन कैप्सूल्स का कितना था, थर्टी मिनट था जो ऑप्शन ए में दिया है, और सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल्स का वन आवर था, और एंटेरिक कोटेड, अ, जो है ये फाइव आवर है, एंटेरिक कोटेड टैबलेट एक कैप्सूल्स हो थ्री आवर होता है। ओके, ऑप्शन ए क्लियर है। नेक्स्ट एक्कोजेल, एक्कोजेल मशीन इज यूज टू, तो एक्कोजेल मशीन किसके लिए यूज़ करते हैं भाई? कैप्सूल वेइंग मशीन तो आपका, अ, जो है रोटो वे होता है, है ना। Fill powders in soft gelatin capsules जो है उनमें पाउडर्स को फिल करने के लिए ही एक्कोजेल यूज़ किया जाएगा। एक्कोजेल कहाँ यूज़ करोगे? पाउडर्स को फिल करने के लिए सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल्स में। और कैप्सूल वेइंग मशीन रोटो वे है, बाकी एनकैप्सुलेटिंग स्लग दिया है, आंसर ऑप्शन बी हो गया। Next, which of the following is true? Disintegration time hard gelatin capsule का थर्टी मिनट बिल्कुल देखा, सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल्स का वन आवर देखा, एंटेरिक कोटेड टैबलेट्स का डिसइंटीग्रेशन टाइम थ्री आवर देखा, तो आंसर ऑप्शन डी हो गया ऑल, है ना। नेक्स्ट है how many soft capsule can be produced by rotary die machine per hour. तो रोटरी डाई मशीन है उसे एक घंटे में कितने सॉफ्ट कैप्सूल प्रोड्यूस होते हैं? Fifty thousand to sixty thousand, forty five thousand to fifty thousand, twenty five thousand to thirty thousand या थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड। तो याद रखना है option C twenty five to thirty thousand. Okay, next है weight uniformity limit for soft gelatin capsule up to three hundred M G. तो हमने देखा तीन सौ एम जी से कम है तो टेन परसेंट देखा, और अगर तीन सौ एम जी या उससे ज़्यादा है तो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट देखा। तो अप टू तीन सौ एम जी आपसे कहा है तो दस परसेंट ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है if the capsule is numbered as triple zero, triple zero हमारा लार्जेस्ट साइज होता है तो स्मॉलेस्ट नहीं होता। Inclusion of ophthalmic ointment, shape oval होगी या लार्जेस्ट, तो लार्जेस्ट होता है ट्रिपल जीरो, है ना, and for veterinary purpose only, option D हो जाएगा। नेक्स्ट है केमिकली जेलेटिन इज, तो जेलेटिन क्या है? प्रोटीन है, फैट है, कार्बोहाइड्रेट है या नन। तो जेलेटिन क्या होता है? Gelatin is a type of protein. Okay, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ओके।